नमस्कार साथियों, Rajasthan Adda247 पर आपका हार्दिक स्वागत है। और कैसे हो सब लोग? Good evening, good evening, very good evening. जल्दी से आ जाओ भाई फटाफट, सबका स्वागत है, मोस्ट welcome. मरखणो जाट भरतपुर, कई दिनों बाद दिखे हो भाई मरखणो है, कहाँ पर हो है, कहाँ माखा मार रहे हो भाई? क्लास के अंदर आया करो डेली, ठीक है। स्टडी लवर गर्ल दीपू जांगीर, बिल्कुल स्वागत है आपका, मोस्ट welcome. सब एक बार आ जाओ फटाफट शेयर करके, सब एक बार जल्दी से शेयर कर देंगे कि मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती, पंखों से कुछ नहीं होता भैया, हौसलों से ही उड़ान होती, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। लक्की बिल्कुल स्वागत है आपका। पहला क्वेश्चन आपके सामने बहुत बढ़िया क्वेश्चन पॉलिटी का, ठीक है। पॉलिटी का एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन कि राजस्थान के पहले व्यक्ति जो विधानसभा अध्यक्ष और विधानसभा उपाध्यक्ष रहे, यानी स्पीकर भी रहे, क्या रहे, स्पीकर भी रहे और डेप्यूटी स्पीकर भी रहे। आप सबको पता है हमारे राज्य के अंदर विधानमंडल में केवल विधानसभा एक सदन है, एक सदनीय व्यवस्था है, ये आपको ध्यान रखना। राजस्थान के अंदर कैसी है, एक सदनीय व्यवस्था, विधानसभा है हमारे यहाँ पर, ठीक है। और उसमें बात करें यहां से अगर तो स्पीकर, स्पीकर को ही हम क्या बोलते हैं, विधानसभा अध्यक्ष बोलते हैं, स्पीकर, ठीक है। और इसके नीचे होता है डेप्यूटी स्पीकर, क्या होता है, डेप्यूटी स्पीकर। अब निम्न में से वो व्यक्ति कौन है जो ये भी रह चुके हैं, स्पीकर भी रह चुके हैं और डेप्यूटी स्पीकर भी रह चुके हैं, ठीक है। एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ फटाफट क्या होगा राइट आंसर, ठीक है। एक सौ अठहत्तर आर्टिकल, एक सौ अठहत्तर आर्टिकल के अंदर जो है स्पीकर का पद दे रखा है, विधानसभा स्पीकर होगा इसका जो है दे रखा है, ठीक है। बात करें स्पीकर की पावर क्या होती है, स्पीकर की पावर, स्पीकर की पावर क्या होती है, तो खास करके अगर बात करें तो स्पीकर की पावर में देखा जाए तो या ना सदन में देखो, सदन में सत्र को बुलाता कौन है, राज्यपाल बुलाता है, ठीक है। स्थगित कौन करता है, स्थगित कौन करता है, सत्रावसान कौन करता है, सत्रावसान राज्यपाल करता है। बाकी जो चीज है वो कौन करता है, स्पीकर, ठीक है। स्पीकर क्या करता है, बहुत सारे जो है आ, मतलब बैठ के होती रहती है सदनों में ना, सदन के अंदर, तो वहां पर प्रिसाइडिंग करता, मतलब अध्यक्षता करता है, वहां पर बैठता। आपने देखा होगा जैसे अपने राजस्थान में अभी कौन है, सीपी जोशी है, कौन है, सीपी जोशी है, ठीक है। दूसरा, जब भी बात आई अंतिम निर्णायक जो वोट है ना वो स्पीकर देता है, कौन देता है, स्पीकर देता है, ठीक है। राजस्थान के प्रथम स्पीकर की बात करें तो नरोत्तम लाल जोशी है। अब आपके सामने ऑप्शन है लाल सिंह शक्तावत, नारायण सिंह, रामकिशोर व्यास, निरंजन नाथ आचार्य और रामनिवास मिर्धा। एक दिन मैंने आपको बताया था स्पीकर कौन कौन रह चुके हैं, स्पीकर, ठीक है, स्पीकर कौन कौन रह चुके हैं, वहां पर हमने डिस्कस किया था कि भाई परशुराम मदेरना है वो रह चुके हैं, ठीक है। और बात करें हीरालाल देवपुरा वो भी रह चुके हैं, ठीक है। पूनमचंद विश्नोई वो भी रह चुके हैं। बड़े बड़े पॉइंट बताए थे मैंने आपको, तब से जो है ये क्वेश्चन उठा। बिल्कुल लाल सिंह शक्तावत जो है ध्यान रखना डेप्यूटी स्पीकर है।
अगर कोई पूछे राजस्थान के प्रथम डेप्यूटी स्पीकर कौन है या राजस्थान के पहले उपाध्यक्ष कौन है, तो वो डेप्यूटी स्पीकर, तो लाल सिंह शक्तावत है। और प्रोटेम स्पीकर की बात आए तो संग्राम सिंह है। क्या है? Sangram, pro tem speaker, pro tem speaker Sangram Singh, ठीक है, संग्राम सिंह, संग्राम सिंह। बताओ जल्दी से फटाफट। और सेशन में लाइक में कोई कमी नहीं होनी चाहिए, फटाफट एक बार। सेलू सिंह जी बिल्कुल स्वागत है आपका, कैसे हो भाई, कितने मार्क्स आ रहे हैं? देखो मार्क्स जारी हो गए हैं आपके, ठीक है। तो किस किस के कितने मार्क्स आ रहे हैं और कितने नंबर से भाई तुम रहे हो, ठीक है। और अभी जितना देखो मान लो जो भी थोड़े नंबर से रहे उनके लिए बहुत अच्छा मौका है, वो हार नहीं माने, बस आगे बढ़ते जाए, आगे बढ़ते जाए। बिल्कुल यहाँ पर जो अभी तक जो आंसर आ रहा है वो आंसर आना चाहिए, चार आंसर है, चार राइट। अब मेरे सामने है ना, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, ये चीजें आपने नोट कर ली होगी है ना। तो मैं आपको अब पहले स्पीकर का बताऊंगा, ठीक है, फिर उसके बाद में डेप्यूटी स्पीकर, फिर उसके बाद में डेप्यूटी स्पीकर, ठीक है, डेप्यूटी स्पीकर। तो अब आप ध्यान से देखना, ये है अपना स्पीकर, भूतपूर्व अध्यक्ष, ठीक है। तो नरोत्तम लाल जोशी लिखते जाओ है ना, नरोत्तम लाल जोशी। फिर उसके बाद में रामनिवास मिर्धा, दो नंबर स्पीकर जो है रामनिवास मिर्धा, ठीक है। तीन नंबर है निरंजन नाथ आचार्य, आंसर क्या था? निरंजन नाथ आचार्य, ठीक है, तो निरंजन नाथ आचार्य। फिर उसके बाद बात की जाए मोटे मोटे तो रामकिशोर व्यास है, कौन है? रामकिशोर व्यास है, ठीक है। लक्ष्मण सिंह भी है, लक्ष्मण सिंह ध्यान रखना है कि गैर कांग्रेसी सरकार थी तब स्पीकर ये थे लक्ष्मण सिंह, लक्ष्मण सिंह, ठीक है। फिर उसके बाद गोपाल सिंह भी है, पूनमचंद विश्नोई है, हीरालाल देवपुरा। ये वेरी इंपॉर्टेंट कि राजस्थान के ऐसे कौन से मुख्यमंत्री है जो स्पीकर भी रह चुके हैं, वो ये है, वो ये है हीरालाल देवपुरा, ठीक है, हीरालाल देवपुरा। फिर उसके बाद गिरिराज प्रसाद तिवारी भी है, ठीक है, हरिशंकर भाभड़ा भी है, वेरी इंपॉर्टेंट। और इसके अलावा ध्यान रखें शांतिलाल संपालोत, समर्थलाल मीणा, परशुराम मदेरना, वेरी इंपॉर्टेंट। परशुराम मदेरना भी जो है स्पीकर रह चुके हैं, स्पीकर रह चुके हैं, ठीक है। और सुमित्रा सिंह, सुमित्रा सिंह से तो ध्यान रखना, देखो जो बता रहा हूं वही याद करना, बाकी याद नहीं करना। सुमित्रा सिंह तो बात करें तो प्रथम महिला, यानी राजस्थान की प्रथम महिला स्पीकर कौन है? प्रथम महिला विधानसभा अध्यक्ष कौन रही? तो सुमित्रा सिंह। और आपको ध्यान रखना है सदन बारहवां, बारहवीं विधानसभा के अंदर जो है ये उस टाइम सुमित्रा सिंह जो है महिला स्पीकर रही, जब बात वसुंधरा राजे की है ना, वसुंधरा राजे की सरकार थी तब की बात है। फिर उसके बाद अपने दीपेंद्र सिंह शेखावत है, फिर कैलाश चंद्र मेघवाल है, और वर्तमान में कौन है? सीपी जोशी। कौन है? सीपी जोशी, ठीक है। तो कई लोगों को लगता होगा सर विधानसभा तो पंद्रहवीं चल रही है, ठीक है, लेकिन ये सोलह कैसे है, सत्रह कैसे हो गए, तो ये होते रहते हैं ना, कभी जैसे मान लो चेंज भी होता रहते इस तरीके से, तो कोई ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, समझ गए। अब यहाँ पर निरंजन नाथ आचार्य को ध्यान से देखना है। अब अपन बात करते हैं यहाँ पर ये रे डेप्यूटी स्पीकर, क्या रे डेप्यूटी स्पीकर, ठीक है, डेप्यूटी स्पीकर। और ये राजस्थान के प्रथम डेप्यूटी स्पीकर कौन है? लाल सिंह शक्तावत है। कौन है? प्रथम डेप्यूटी स्पीकर। आपको होमवर्क दिया है, होमवर्क अगर नहीं करके आए हो तो जो मैं आपको अब इस तरीके से पढ़ा रहा हूं ना, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। प्रथम डेप्यूटी स्पीकर कौन है? लाल सिंह शक्तावत।
लाल सिंह शक्तावत। बाकी याद नहीं करना, कुछ कुछ पॉइंट याद करने, ठीक है, जो पेपर में पूछे जा सकते डेप्यूटी स्पीकर। एक ये देखो निरंजन नाथ आचार्य यहां पर भी है और स्पीकर के अंदर भी निरंजन नाथ आचार्य है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा अपना, अपने क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ध्यान से देखो, ये रे निरंजन नाथ आचार्य, ठीक है। निरंजन नाथ आचार्य की बात करें उन्नीस सौ सड़सठ के टाइम में, है ना, उन्नीस सौ सड़सठ के टाइम स्पीकर रहे और फिर उसके बाद में हाथों हाथ जो है ये उन्नीस सौ सत्तावन में, यानी पहले ये डेप्यूटी स्पीकर बने, फिर इस, स्पीकर बने, फिर स्पीकर बने, ठीक है। तो आंसर क्या होगा, आंसर बिल्कुल राइट है। यहां पर क्या होगा बताओ जल्दी से फटाफट, क्या होगा आंसर, आंसर क्या होगा? तो आंसर इसका होगा निरंजन नाथ आचार्य। क्या होगा? निरंजन नाथ आचार्य, ठीक है। अब एक तरफ है ना अपन डेप्यूटी स्पीकर पे चलते हैं ना, और कुछ मिल जाए पॉइंट, ठीक है, देखते हैं। नारायण सिंह मसूदा है, पूनम चंद बिश्नोई वेरी इंपॉर्टेंट। तो देखो पूनम चंद बिश्नोई अगर बात करो स्पीकर भी रहे हैं, ठीक है, यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, स्पीकर भी रहे, डेप्यूटी स्पीकर भी रहे, ठीक है, और प्रोटेम स्पीकर भी रहे। ये एक बड़ी बात है कि ये प्रोटेम स्पीकर भी रहे, स्पीकर भी रहे और डेप्यूटी स्पीकर भी रहे, ठीक है। <laughs> नींद आ रही होगी लेकिन पढ़ना पड़ेगा यार, पॉलिटी बहुत मजेदार है, ऐसा ही में सारे के सारे सही हो सकते हैं। आरएस के अंदर तो पॉलिटी भर भर के पूछी जाती है। अगर जिसको सिलेक्शन लेना है आरएस प्री के अंदर है ना, तो उसको पॉलिटी बहुत बेहतरीन होनी चाहिए। इस तरीके से पॉलिटी होगी तब पार पड़ेगी। हो सकता है वहां से क्वेश्चन कम से कम पंद्रह से लगभग पंद्रह बीस क्वेश्चन पूछ लेते हैं। राजस्थान पॉलिटी से हो सकता है दस ही पूछे जाएगी, राजस्थान पॉलिटी में बहुत स्कोप है, बहुत ज्यादा स्कोप है। आपको बताऊंगा मैं कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद में रामनारायण चौधरी, ठीक है, राम सिंह यादव, जहां अपने को लगेगा वही याद करना, रामचंद्र, अहमद बख्श सिंधी, गिरिराज प्रसाद तिवारी, किशन मोटवानी, यदुनाथ सिंह, हीरा सिंह चौहान, शांतिलाल चंपालोत। ये देखो एक ही हो गए, शांतिलाल चंपालोत ऑलरेडी स्पीकर भी थे, अब यहां पर देखो स्पीकर भी थे, स्पीकर भी थे और ये अब डेप्यूटी स्पीकर भी है। क्या है? डेप्यूटी स्पीकर है। दूसरी बात ध्यान रखना, स्पीकर जो त्याग पत्र है ना, रिजाइन, वो डेप्यूटी स्पीकर को देता है, डेप्यूटी स्पीकर स्पीकर को देता है। जैसे राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को देता है, उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को देता है, ऐसे करके त्याग पत्र है ना, त्याग पत्र जो है किसको देता है? डेप्यूटी स्पीकर को, स्पीकर डेप्यूटी को, डेप्यूटी स्पीकर को, ठीक है। समर्थलाल मीणा, ये दोबारा आगे, तो समर्थलाल मीणा, शांतिलाल संपालोत, निरंजन नाथ आचार्य, ठीक है, और ये पूनमचंद बिश्नोई, ये स्पीकर भी रहे हैं, डेप्यूटी स्पीकर भी रहे। अभी एक क्वेश्चन आएगा आपके सामने, वहां पर आप ध्यान रखना। दूसरी सबसे बड़ी बात कि सर ये तो बताओ महिला कौन है, तो तारा भंडारी। तारा भंडारी जो है राजस्थान की प्रथम महिला उपाध्यक्ष है तारा भंडारी, और विधानसभा स्पीकर तो वो है सुमित्रा सिंह। तो तारा भंडारी कौन है? प्रथम महिला डेप्यूटी स्पीकर या महिला विधानसभा उपाध्यक्ष।
विधानसभा उपाध्यक्ष, ठीक है, विधानसभा उपाध्यक्ष है तारा भंडारी, ठीक है, तारा भंडारी। उसके बाद में देवेंद्र सिंह, ठीक है, देवेंद्र सिंह, देवेंद्र सिंह, रामनारायण विश्नोई और रामनारायण मीणा, ठीक है, और राव राजेंद्र सिंह, राव राजेंद्र सिंह। अब ये बताओ अब कौन है, अब शायद पद खाली है क्या है, बताओ कमेंट बॉक्स में जल्दी से एक बार फटाफट बता दो कि अभी डेप्यूटी स्पीकर कौन है, अभी डेप्यूटी स्पीकर कौन है, ठीक है। ये पद अभी फिलहाल मुझे लग रहा है खाली है, है ना, पद ये देख लेते हैं एक बार 2019, अब शायद ये पद खाली है, ठीक है, अब ये खाली है, अब नहीं है कोई। पंद्रहवीं विधानसभा में सबसे बड़ी जीत कैलाश मेघवाल, सबसे छोटी जीत जबर सिंह, बिल्कुल ठीक है। सुपर्ब, वर्तमान में चार उपाध्यक्ष महेंद्रजीत मालवीय, राजेंद्र पारिक, चार थोड़ी बनाए, ठीक है। आ, मोनिका जी, मोनिका जी बिल्कुल स्वागत है आपका। सेशन को जिन्होंने भाई लाइक नहीं किया है बिल्कुल लाइक कर दो। जाट भूपे फौजदार, आ, सचिन, मोनिका, और कौन कौन है भाई, आ, परमजीत, सबका स्वागत है, ठीक है, सबका स्वागत है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। अगला question, are you ready guys? अगला क्वेश्चन बहुत बढ़िया क्वेश्चन है अगला, ठीक है, ध्यान रखना है यहां से। तो राइट आंसर उसका क्या होगा भाई, निरंजननाथ आचार्य। अगला, अब मैंने आपको मैंने काफी कुछ कवर कर दिया है तो मुझे लगता है अब आप अटकोगे नहीं, ठीक है, अब अटकोगे नहीं, इसलिए यहां देखो, अब राजस्थान के एकमात्र मुख्यमंत्री जो विधानसभा के अध्यक्ष भी रहे, सिंपल सी बात है, अभी उत्तर बता दिया मैंने ना, अभी उत्तर बता दिया, देखते हैं कितने लोग कर पाते हैं, आपका कितना ध्यान रहता है। राजस्थान के एकमात्र मुख्यमंत्री जो विधानसभा के अध्यक्ष भी रहे हैं। कल भी आपका होमवर्क रहेगा speaker, deputy speaker, deputy speaker और pro tem speaker, pro tem speaker कल और करके आ जाना, अगर नहीं पढ़े हैं तो पांच दस मिनट लगते हैं यार, करके आ जाओ, क्या दिक्कत है, ठीक है। कल मैं आपको इसकी ट्रिक बताऊंगा, ठीक है, ट्रिक बताऊंगा याद करने की। बताओ भाई, राजस्थान के एकमात्र मुख्यमंत्री जो विधानसभा के अध्यक्ष भी रहे, हीरालाल शास्त्री, जगन्नाथ पहाड़िया, जयनारायण व्यास, हीरालाल देवपुरा, हरिदेव जोशी, शिवशरण माथुर। शिवशरण माथुर खेल गया ना सर जी, कल लिखाया था, ठीक है, बिल्कुल हाँ, ठीक है, बहुत बेहतरीन। राइट आंसर क्या होगा भाई, हीरालाल देवपुरा। इनकी सरकार सबसे कम टिकी थी, सबसे कम सरकार टिकी थी, ठीक है, कितनी टिकी थी, ओनली सोलह दिन। तो राजस्थान के सबसे कम कार्यकाल में जो मुख्यमंत्री रहे वो रहे थे हीरालाल देवपुरा, ठीक है, हीरालाल देवपुरा। अच्छा, कहां से बिलोंग करते हीरालाल देवपुरा? हीरालाल देवपुरा की कुंडली निकाले तो कौन थे हीरालाल देवपुरा, बताओ भाई। जब कम समय है, पूछा भी जा सकता है इनके कार्यकाल में क्या हुआ था, ठीक है, <coughs> पूछा नहीं जा सकता क्या? आ सकता ना, तो अभी टाइम है, अलग से नोट कर लो चीजों को, ठीक है, बढ़िया तरीके से कुछ न कुछ तो काम आएगा।
तो हीरालाल देवपुरा की बात करें तो ये भारतीय राजनेता थे, राजस्थान के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, ठीक है। और ये मात्र 16 दिन के लिए थे, है ना, 16 दिन के लिए थे। इनका चुनाव क्षेत्र जो है कुंभलगढ़ है, मतलब ये कहां से, राजसमंद से। तो देवपुरा जी जो है ये इनका कार्यकाल वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत काम का है, 1985 के आसपास है ना, ओनली फरवरी 23 फरवरी से लेकर और 10 मार्च 1985 का कार्यकाल है। याद कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट है, पेपर के अंदर पूछा जाएगा। यानी इससे पहले इनके शिव शरण माथुर थे और फिर उनके इनके समय के बाद फिर हरिदेव जोशी आए, ठीक है, हरिदेव जोशी आए। तो ऐसा अब आपसे मैं क्वेश्चन ये पूछना चाहूंगा, ऐसा क्या था जो ये सिर्फ 16 दिन ही रहे? कुछ तो गड़बड़ थी ना दया, क्या कुछ तो गड़बड़ थी, इतना ही क्यों रहे ये? ऐसा क्या हो गया, ऐसा क्या हो गया कि ये बहुत कम समय के लिए रहे, है ना, ये बहुत कम समय के लिए रहे। ये अब आपको बताना है, ठीक है, ये मैं अब आप पे छोड़ता हूं, ठीक है, आपको ही ये बताना, नहीं तो फिर देखा जाएगा। क्लियर? तो एक थोड़ा सा ध्यान रखना, यहां से पूछा जा सकता है क्वेश्चन, ठीक है। बताओ जल्दी से एक बार फटाफट कमेंट बॉक्स में जल्दी से बता दो एक बार जल्दी से। आ, दूसरी एक बात मैं बताना भूल गया था, अगर बात करें इंडिया एट कॉमनवेल्थ गेम्स, ठीक है, इंडिया एट कॉमनवेल्थ गेम्स 2022, तो हमारे पास अब मेडल कितने हो चुके हैं, हमारे पास मेडल कितने हो चुके हैं जल्दी से बताओ एक बार। तो यहां से आप ध्यान रखेंगे हमारे पास अभी जो मेडल है वो 3 गोल्ड है, 3 सिल्वर है और 1 ब्रॉन्ज है। इस पे नजर होनी चाहिए आपकी, अगर आप अभी से याद रखोगे तो बढ़िया रहेगा। रैंक 6 नंबर है, नंबर 1 ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है, नंबर 1 ऑस्ट्रेलिया। हमारे पास 7 मेडल हो गए, 7 मेडल, ठीक है, 7 मेडल। पिछली बार वाला हमें टारगेट पूरा करना, हमें पिछली बार शायद 66 थे मेडल, है ना। इस बार बर्मिंघम यूके में हो रहा है, जिसको नहीं पता है ध्यान रख लेना। पेरीबुल इसका जो मस्कट है और मोटो है एवरीवन गेम्स एवरीवन ऐसे करके मोटो है, ठीक है, मोटो। तो मोटो और मस्कट ध्यान रखना, 3 गोल्ड है, 3 गोल्ड है। अब यहां पर एक अलग से क्वेश्चन ये उठता है, यहां से पेपर में एक क्वेश्चन बड़ा फेमस है, वो आपको ध्यान रखना है कि सबसे कम एज के अंदर, है ना, सबसे कम एज के अंदर 14 साल की एज के अंदर यहां पर एक बंदा है, वो यहां से जो है मतलब गेम में भाग ले रहा है, उसका नाम है अनाहत सिंह। क्या है? स्क्वैश प्लेयर है, स्क्वैश गेम खेलता है, स्क्वैश स्क्वैश गेम खेलता है, नाम है अनाहत सिंह, अनाहत सिंह, ठीक है, अनाहत सिंह स्क्वैश गेम है, 14 साल का, ये सबसे कम youngest Indian athlete, youngest Indian athlete इसके अंदर पार्टिसिपेट कर रहे हैं अनाहत सिंह, ठीक है। और सबसे ज्यादा एज के अंदर लॉन बॉल्स प्लेयर है वो है सुनील बहादुर, ठीक है। इंडिया का फर्स्ट मेडल जीता है साकेत सरगर ने, वेरी इंपॉर्टेंट, यही पेपर में बनेंगे क्वेश्चन है ना, शुरुआत वाली बातें होती है। तो साकेत सरगर ने वेट लिफ्टिंग के अंदर इंडिया को पहला मेडल दिलाया, वो भी गोल्ड नहीं सिल्वर, सिल्वर वेट लिफ्टिंग के अंदर।
वेट लिफ्टिंग के अंदर इंडिया को first game, first medal of the games was won by Sanket Sargar, ठीक है, संकेत सरगर। इसके अलावा आप ध्यान रखेंगे फ्लैग बीयरर कौन है, मतलब ध्वजवाहक कौन है शुरुआत में, तो मनप्रीत सिंह, मनप्रीत सिंह और पीवी सिंधु, मनप्रीत सिंह और पीवी सिंधु। अब एक बार वो खिलाड़ी देख लो जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि गोल्ड किसने जीता है, तो गोल्ड इन्होंने जीता है। ज्यादातर मुझे वे और भाई साहब वेट लिफ्टिंग, वेट लिफ्टिंग, मैं सोच रहा हूं मैं भी वेट लिफ्टिंग वाला काम कर लूं थोड़ा सा, है ना। तो यहां से देखो मीराबाई चानू ने इंडिया को पहला गोल्ड मेडल दिलाया, मीराबाई चानू इंडिया, साइकॉम मीराबाई चानू वेट लिफ्टिंग। और यहां से यह भी ध्यान रखना गुण पचास केजी, कौन से केजी में, गुण पचास केजी के अंदर, गुण पचास केजी के अंदर इवेंट के अंदर जो है गोल्ड मेडल जीता है। इसके अलावा एक मैन 67 केजी के अंदर नाम है जेरेमी लालीरुंगा, ठीक है, जेरेमी, जेरेमी, ऐसी चीजें आती है ना उनको टैग कर दिया करो अपने व्हाट्सएप पर तो सही है, आपको याद हो जाएगा, ठीक है, जेरेमी। और उसके बाद में एक गोल्ड जीता, वो नाम है अंसिंता सुहेली, ठीक है, इन्होंने भी वेट लिफ्टिंग के अंदर तीनों गोल्ड वेट लिफ्टिंग के अंदर आए। अंसिंता, अंसिंता, अंसिंता सुहेली, ठीक है, ये क्या है, स्यूली, स्यूली, सुयुली, ठीक है, सुयुली ये। फिर उसके बाद संकेत सरगर है, ठीक है, एक है अपना बिंद्रियानी देवी, ठीक है, इन्होंने भी वेट लिफ्टिंग के अंदर जीता सिल्वर, क्या है, बिंद्रियानी देवी, ठीक है, बिंद्रियानी देवी, बड़े खतरनाक नाम है, खतरनाक नाम है, जान पहचान वाले तो पता ही नहीं लग रहा कहाँ गए, ठीक है, बिंद्रियानी देवी अभी चलेगा ना, अभी चलेगा, ठीक है। और सुशीला जूडो के अंदर जीता है, सिल्वर मेडल जीता है, आज ही जीता है 48 केजी के अंदर जूडो में। जूडो हमारे लिए बहुत बड़ी बात है, ठीक है, जूडो हमारे खास करके मारवाड़ में ये ज्यादा खेला जाता है, बाड़मेर से बहुत ज्यादा मतलब फेमस है। सुशीला, सुशीला नाम है, सुशीला लिंकबाम, ठीक है, सुशीला ने जीता, सुशीला जूडो, सुशीला जूडो, ठीक है, सुशीला ने जूडो में है। और ब्रॉन्ज जो है वो है गुरु राजा, गुरु राजा जो है पुजारी, इन्होंने वेट लिफ्टिंग के अंदर, तो मतलब वेट लिफ्टिंग से मेडल आए हैं पांच, ठीक है, पांच मेडल वेट लिफ्टिंग से, ठीक है। ये क्या हो गया, हम्म। अरे आंसू बेटा इकोनॉमिक सर्वे बहुत काम आएगा, अभी तुम रुको, ये rsmssb का भरोसा नहीं होता, लेकिन आरपीएससी में देखना क्वेश्चन बहुत ठोक के भाव आएंगे, सीधे सीधे आएंगे, है ना, आपको विश्वास नहीं होगा, इतने क्वेश्चन आप आरएस में करके आ जाओगे, प्री वाला फॉर्म जरूर भर लेना, ठीक है। हाँ सुशीला तो जुडो ही बनवा है, ठीक है, अच्छा हाँ। <clears throat> अब आ जाओ फटाफट, अब आ जाओ क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। ये थोड़ा दायित्व तो बनता है यार कि चीजें थोड़ी आपको पता होनी चाहिए ना, ऐसे पीछे नहीं रह जाओ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। थर्ड, थर्ड इस बार पूरा जिम्मा उठाया है, ठीक है, और पूरा करके रहेंगे, बस ये मान के चलो आप, ठीक है। आप बताओ भाई, अब आपके लिए चैलेंज आ गया है, अब क्या आ गया, अब आपके लिए चैलेंज आ गया, आपको क्वेश्चन बताना है यहां से, और मैं आपको एक बार डिस्कस कर चुका हूं यहां से, ठीक है। तो बताओ जल्दी से भाई कि निम्नलिखित में से कौन कौन विधानसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष रहे। एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपके सामने जो पहले थोड़ी देर पहले मैंने बताया था आपको, अब आपको बताना है कि ये बोल रहा है कि स्पीकर भी रहे और डेप्यूटी स्पीकर भी रहे। मजाक नहीं कर रहा हूं, ऐसे क्वेश्चन कहाँ है पता है? इस टाइप के क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चन असिस्टेंट प्रोफेसर एसआई की थर्ड या सेकंड शिफ्ट के अंदर इस टाइप के क्वेश्चन थे, इस टाइप के क्वेश्चन थे, ठीक है। तो क्वेश्चन तो आएंगे, क्वेश्चन तो बनेंगे, पॉलिटी बहुत वास्ट है, ठीक है, पॉलिटिक्स बिल्कुल हल्के में नहीं लेना। बताओ भाई यहाँ पर रामकिशोर व्यास, निरंजन नाथ आचार्य, लक्ष्मण सिंह, पूनमचंद विश्नोई, हीरालाल देवपुरा, गिरिराज प्रसाद, शांतिलाल संपालोद, समर्थलाल मीणा। बहुत ऑप्शन एलिमिनेट कर दो भाई, एलिमिनेट कर दो। नहीं आते हीरालाल देवपुरा, हीरालाल देवपुरा तो स्पीकर रहे हैं, तो पांच एलिमिनेट करो, पांच एलिमिनेट करो, उत्तर ही आ गया, ठीक है, उत्तर ही आ गया, कुछ नहीं करना है। नरेंद्र जी बिल्कुल स्वागत है, नरेंद्र राठौड़ सुपर्ब, ठीक है भाई, आंसर ही आ गया। पांच एलिमिनेट किया, ये रहा पांच, हीरालाल देवपुरा को एलिमिनेट कर दो क्योंकि हीरालाल देवपुरा उपाध्यक्ष नहीं रहे हैं, स्पीकर रहे हैं, ठीक है, बात खत्म। यहां से पांच गया, यहां से पांच गया, यहां से पांच गया और यहां से पांच गया, यही तो खेल होता है। तो पेपर में ऐसे क्वेश्चन टफ नहीं बनते, आपको निकालने का तरीका आना चाहिए बस, ठीक है, उत्तर खत्म। नहीं तो फिर दौड़ते जाओ। लक्ष्मण सिंह को तोड़ो, लक्ष्मण सिंह तो नहीं रहे है ना, लक्ष्मण सिंह नहीं है तो तीन ऑप्शन एलिमिनेट कर दो, तीन यहां से गया, तीन यहां से गया, और तो तीन दो जगह से गए है ना, पूरे नहीं कटे, ठीक है, पूरे नहीं कटे। फिर उसके बाद देख लो भाई पूनम चंद विश्नोई तो रहे हैं, तो चार चार यहाँ पर देखो, चार कहाँ पर है, इस तरीके से ऐसे करके आप निकाल सकते हो। चार यहाँ पर नहीं है, ठीक है, तो तीन यहाँ पर नहीं है, चार इस तरीके से यहाँ पर नहीं है, इस ऐसे निकाल सकते हो। मेरा सही था, सिया का सही था, क्या बात है। लाइक शेयर में कोई कमी नहीं होनी चाहिए भाई, है ना, कोई कमी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अंकित ईसा बिल्कुल स्वागत है, सुपर, ठीक है। तो राइट आंसर भाई साहब खेल गए, एक बार क्लैपिंग कर दो कि ऐसा क्वेश्चन आपने कर लिया है, जो क्वेश्चन उम्मीद नहीं होती वो क्वेश्चन कर लिया आपने, ठीक है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान विधानसभा में कौन कौन से व्यक्ति विधानसभा अध्यक्ष और प्रतिपक्ष नेता रहे? चलो पहले मैं आपको देता हूं, फिर उसके बाद आप बताओ, ठीक है, देखते हैं क्या होता है, है ना। बाकी मैं बताऊंगा अपोजिशन लीडर कौन कौन रहे। और एक क्वेश्चन आरएस के अंदर आ रखा है कि राजस्थान के कौन से मुख्यमंत्री विपक्ष के नेता रह चुके हैं, एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन है वो। तो राजस्थान विधानसभा में कौन कौन से व्यक्ति विधानसभा स्पीकर और प्रतिपक्ष के नेता, प्रतिपक्ष के नेता का मतलब होता है अपोजिशन लीडर, जैसे गुलाब चंद कटारिया है। अपोजिशन लीडर का मतलब पता ना आपको, अपोजिशन लीडर विपक्ष के नेता बोलो या प्रतिपक्ष नेता बोलो। ये पद जो है कब सर्जन किया गया था? 1977 के अंदर सर्जन किया गया था, पहले नहीं था। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि राजस्थान के पहले जो प्रतिपक्ष के नेता है वो कौन है? जसवंत सिंह है, ठीक है, जसवंत सिंह और तन सिंह है। तो जसवंत सिंह याद करना, जसवंत सिंह, जसवंत सिंह याद करना, क्या करना है, जसवंत सिंह। तो राजस्थान विधानसभा के प्रतिपक्ष के नेता जसवंत सिंह से पहली विधानसभा की बात करें तो पहली विधानसभा, फर्स्ट विधानसभा के अंदर जसवंत सिंह है। अपोजिशन लीडर की और बात की जाए तो यहां पर जो सदस्य एक बटा दस प्रतिशत सीट, यानी जो भी जो पार्टी जीती है, जैसे मान लो कांग्रेस जीती है तो अब बीजेपी के अगर एक बटा दस नहीं है, मतलब बात करूं दो सौ का बीस सीट नहीं है, तब तक कोई अपोजिशन लीडर नहीं बन सकता। बीस सीट नहीं है तो अपोजिशन लीडर नहीं बन सकता, ठीक है। कहने का मतलब ये है। तो बस सीटें कितनी जरूरी है, मिनिमम दस प्रतिशत, दस प्रतिशत जरूरी है, तभी जो है अपोजिशन लीडर बन सकता है। और ये हमारे सेंटर में है ही नहीं, क्योंकि कांग्रेस के पास इतनी है ही नहीं, सीट ही नहीं है, तो अपोजिशन लीडर बस नाम मात्र के लिए। बाकी ये जो है सरकार की पॉलिसी, सरकार क्या क्या पॉलिसी लेके आ रही है उन पर जो है टिप्पणी करना, ठीक है, इस तरीके से, क्योंकि इनकी भी दायित्व होता है कि भाई सही काम करे, बैलेंस रहे, ठीक है, रूल ऑफ लॉ रहे। समझ गए, कुंवर जसवंत सिंह बिल्कुल सही है, हाँ ठीक है, क्लियर। बताओ अब यहां पर बताओ, अब इसका राइट आंसर क्या होगा? बात है नहीं भाई, देखो ऐसे क्वेश्चन आते हैं एकदम भाग जाते हैं स्टूडेंट। देखो अभी अभी तो अच्छे क्वेश्चन आएंगे, अभी बहुत बढ़िया क्वेश्चन आएंगे, आर्ट कल्चर के मिलेंगे आपको, है ना, आर्ट कल्चर के बहुत बढ़िया क्वेश्चन मिलेंगे। तो राइट आंसर क्या होगा, ध्यान से देखो यहां पर, तो राइट आंसर होगा दो और तीन, लक्ष्मण सिंह और परशुराम मदेरणा। अब देखो यहां पर, अब आप हेडिंग डालो अपोजिशन लीडर की, अपोजिशन लीडर की, ठीक है, opposition leader, opposition leader, opposition leader. तो ये हमारे जो है लीडर ऑफ अपोजिशन है, ठीक है, लीडर ऑफ अपोजिशन है, ध्यान रखना है यहां से। पहले तो अपन बात करते हैं सीएम कौन कौन है, सीएम, ठीक है, सीएम कौन कौन है, आ गया भाई यहां तो पूरा हो ही नहीं लीडर, ठीक है, मेंबर हरिदेव, रामेश्वर लाल डूडी, परशुराम मदेरणा, लक्ष्मण सिंह, हाँ भैरव सिंह, हाँ ठीक है बिल्कुल, है ना। तो सीएम फिलहाल बात करें तो वसुंधरा राजे और भैरव सिंह शेखावत ये लीडर ऑफ अपोजिशन रह चुके हैं, ठीक है। एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आया हुआ आरएस के अंदर, आरएस 2018 में बहुत पॉलिटी अच्छे लेवल की आई थी, ठीक है। तो भैरव सिंह शेखावत एक और वसुंधरा राजे दो, वहां पर अशोक गहलोत जी भी था, ठीक है। लोग बोले कहां से क्वेश्चन आ गया, ये क्या क्वेश्चन है, ठीक है। तो निम्न में से कौन से मुख्यमंत्री जो है, कौन से सीएम लीडर ऑफ अपोजिशन रह चुके हैं, कौन से सीएम, ऐसे करके आप नोट्स निकालोगे तभी मजा आएगा, ठीक है। Leader of opposition, leader of opposition, leader of opposition, ठीक है। तो वसुंधरा राजे और यहां से बात करें भैरव सिंह शेखावत, भैरव सिंह शेखावत। अब इसके अलावा देखो लक्ष्मण सिंह है, बिल्कुल लक्ष्मण सिंह है, वहां पर भी ऐसे ही आंसर था, लक्ष्मण सिंह है। लक्ष्मण सिंह के बाद में परशुराम मदेरणा। अब देखो परशुराम मदेरणा से कितने क्वेश्चन बन सकते हैं पेपर के अंदर, वो स्पीकर भी रह चुके हैं, ठीक है, स्पीकर भी रहे, बात करें वो अपोजिशन लीडर भी रहे, तो परशुराम मदेरणा अपोजिशन लीडर भी रह चुके हैं। गुलाब चंद कटारिया ये ऑलरेडी अभी भी है और पहले रह चुके थे।
पहले भी रह चुके हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, अपोजिशन लीडर। बीडी कला, बीडी कला, ठीक है, बीडी कला, ये भी अपोजिशन लीडर रह चुके हैं, बीडी कला, ठीक है। और उसके बाद में हरिदेव जोशी, ये भी हमारे रह चुके हैं। तो राजस्थान के कितने सीएम देख रहे हो आप, राजस्थान के वसुंधरा राजे सिंधिया, भैरव सिंह शेखावत और हरिदेव जोशी, तीन सीएम अपोजिशन लीडर रह चुके हैं, तीन सीएम, तीन सीएम। लिखते जाना साथ साथ में ना, साथ साथ में लिखते जाना और लाइक शेयर में कोई कमी नहीं आनी चाहिए, ठीक है। और उसके बाद में रामेश्वर लाल डूडी और बिहारी लाल विश्नोई, बिहारी लाल विश्नोई, ठीक है। तो रामेश्वर लाल डूडी इतना डीप नहीं जाएगा, लेकिन सीएम से क्वेश्चन जरूर पूछेगा, सीएम से जरूर पूछेगा क्वेश्चन। जैसे मैं आपके सामने एक क्वेश्चन बनाता हूं, ठीक है, ध्यान से देखना आप, है ना, इस क्वेश्चन को आराम से एकदम स्वागत करिएगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। इस क्वेश्चन का आपको स्वागत करना है कि निम्न में से, निम्न में से कौन विधानसभा के विपक्ष के नेता बोलो, लीडर ऑफ अपोजिशन बोलो, प्रतिपक्ष बोलो, एक ही बात है, नेता रहे, ठीक है, रहे। हरिदेव जोशी, हीरालाल शास्त्री, अशोक जी गहलोत, गहलोत, सुमित्रा सिंह, प्रतिभा पाटिल, परसराम मदेरणा, ठीक है। अब ध्यान से देखना, यहां से बात करें अब ओनली एबीएफ, ठीक है, एबीएफ, ओनली ए, ठीक है, AF, BC, BCD, BCD. अब बताओ क्या होगा इसका राइट आंसर, क्या होगा इसका राइट आंसर, क्या लग रहा है? सरदार खुश होगा इस क्वेश्चन से? बताओ भाई, हैं कितनी जोर से बजा रहे हैं भावना, अरे भावना, भावना समझा कर, ठीक है।
अरे निसुड़ी तू सुधर जा, कितनी बदमाश लड़की है देखो तो। अरे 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 ओ भाई के छोरी है, डे, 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 डे। बदमाशी का रिकॉर्ड थोड़े, उसेन बोल्ट आगे से। ठीक है, मैंने कब किया मुझे पता नहीं। हाँ खुशबू, खुशबू का आंसर ये आ रहा है। वाह खुशबू वाह, हैं ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को, इसमें पूछा है निम्न में से कौन सीएम विधानसभा विपक्ष के नेता रहे? कौन सीएम, कौन सीएम? खेल गए हैं, खेल गए। ये देखो, अरे ए बी हीरालाल शास्त्री कब रहे? अरे मन उठा लो कोई है। हीरालाल शास्त्री कब रहे? हरिदेव जोशी थे, भैरव सिंह शेखावत थे, और हरिदेव जोशी थे, भैरव सिंह शेखावत है, वसुंधरा राजे है, लेकिन हीरालाल कहां पर है? हैं? काहे कर रहे हो? ठीक है, यहां पर जो राइट आंसर होगा ओनली ए, क्योंकि सीएम का पूछा है, और नहीं तो उत्तर आएगा ए और एफ, सी। क्या आएगा? सी आएगा, सी आएगा। ठीक है, कन्हैया बोले सर जी बाड़मेर से नाम कर, अरे क्या बात है, बाड़मेर से क्या बात है, सुपर, बहुत बेहतरीन। अच्छा सुगली करती फिरती है कुछ आपको पता नहीं, पीछे से बुराई। कौन है भैया, कौन है निशु की सुगलियां करे, कौन है? सर मैं एकलव्य बैच की स्टूडेंट, रिंकू बोल रही है कि सर मैं एकलव्य बैच की स्टूडेंट हूँ, 107 मार्क्स इन एसटी फीमेल, 107 कट ऑफ कितनी गई थी? आराम से हो जाएगा श्योर। हाँ भाई बिल्कुल कन्हैया जी आपका स्वागत है। ठीक है बिल्कुल, यहां पर जो राइट आंसर होगा सीएम का पूछा, ओनली ओनली ये, और चालान कट चुका है। ठीक है, अब फटाफट मेरे खाते में पैसे जमा कर देना। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ आ जाओ फटाफट। ठीक है, तो यहां पर अब राइट आंसर क्या होगा? दो और तीन। क्या होगा? दो और तीन। ध्यान से देखो, अभी अब आप ध्यान से देखोगे तो आपको पता लग जाएगा। ठीक है कि भाई विधानसभा में जो है विधानसभा स्पीकर भी रहे और प्रतिपक्ष के नेता भी रहे। अभी हमने तो यही पढ़ा है कि परशुराम मदेरणा लक्ष्मण सिंह है, तो दो और तीन राइट आंसर है। क्या है? दो और तीन राइट आंसर है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बहुत बढ़िया, राजस्थान की पहली महिला विधानसभा उपाध्यक्ष। देखो मैंने वैसे बता रखा है सारा, है ना, सारा बता रखा है, तो अब आपके बहुत ईजी हो गया। ठीक है, तो आपको भी ऐसे ही पढ़ना चाहिए, बहुत कम टाइम लगता है, ज्यादा टाइम नहीं लगता है। ठीक है, सारे नाम याद है, कोई सी ट्रिक बना लो बढ़िया सी, बस बात खत्म। ठीक है, कुछ याद ही नहीं करना है। अब जैसे इसकी स्पीकर की, डेप्यूटी स्पीकर की ये ट्रिक बना रखी है मैंने, तो आपको मैं कल बता दूंगा। ठीक है, कल बता दूंगा। राजस्थान की पहली महिला विधानसभा उपाध्यक्ष है सुमित्रा सिंह, यशोदा देवी, कमला बेनीवाल, तारा भंडारी, कुशल सिंह। ध्यान से देखो, ये तो है प्रथम महिला मुख्य सचिव, प्रथम मुख्य सचिव।
महिलाओं की बात करें तो ये रहा, ठीक है। बात करें तारा भंडारी अभी डिस्कस किया, यही तो है। राइट आंसर क्या होगा? फोर। किसका सही है? फोर किस? कमला बेनीवाल। ओ यूनिक स्टूडेंट बेटा, ओ यूनिक स्टूडेंट, बिल्कुल आ, सचिन का ठीक है, हाँ सुपर। केड़ा हकरा हो गई, अच्छा अच्छा हाँ मैं घणो ही फूट रहा हूँ, ठीक है, मैं घणो ही फूट रहा हूँ, अरे खूब कॉपी पेस्ट, भावना इनको रोक, ठीक है। कमला बेनीवाल की बात करें भाई तो डेप्यूटी सीएम कौन है? डेप्यूटी, ठीक है, डेप्यूटी मतलब उप मुख्यमंत्री। तो महिलाओं के अंदर बात करें तो महिलाओं के अंदर कमला बेनीवाल, कमला बेनीवाल जो उप मुख्यमंत्री रह चुकी है, ठीक है। और यशोदा देवी, यशोदा देवी प्रजा समाजवादी पार्टी वही, ठीक है, तो यहां से ध्यान रखेंगे बिल्कुल। सुमित्रा सिंह आपको पता ही है, हैं सुमित्रा सिंह आपको पता ही है, ठीक है, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, हरीश कुमार बिल्कुल स्वागत है आपका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले क्वेश्चन के माय बढ़ते हैं आगे। अगला देखो, बहुत बढ़िया क्वेश्चन, आर्ट कल्चर का मजा आ गया, ठीक है, मजा आ गया भाई इस क्वेश्चन को देख के। क्या क्वेश्चन है, ओ हो हो हो, असंगत बताना है, असंगत, ठीक है, असंगत बताना, असंगत। लालिया कालिया का मेला अजमेर, कालियो कूद पड़्यो मेले में, अरे रे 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 रे, कालियो कूद पड़्यो मेले, साइकिल पिंसर कर लायो, अरे रे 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 रे, ठीक है। लालिया कालिया मेला अजमेर, चार भुजा जी का मेला नागौर, वीरपुरी का मेला, वीरपुरी का मेला पाली, सुइया मेला बाड़मेर, बारह भाइयों का मेला धौलपुर, चामुंडा माता का मेला जोधपुर, केसरिया नाथ जी का मेला उदयपुर, जौहर का मेला चित्तौड़गढ़। बताओ भाई बताओ, ठीक है, ये बहुत मतलब अलग ही गाना है यार, ये फील आता है, मतलब है ना, डांस करने का मन करता है, एक ही तो गाना बेचारा जहाँ हम डांस करते हैं, ठीक है। बताओ भाई, यहाँ पर हो सकता है कि दो से ज्यादा आंसर गलत हो, एक एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि मैं बताना चाहूंगा चार भुजा का जो मेला है ना, ये गढ़बोर राजसमंद के अंदर, नागौर के अंदर नहीं है, नागौर के अंदर नहीं। अब आपको बताना है कि क्या राइट है, ठीक है। गढ़बोर टिक्की आप सबको पता है किसके लिए जाना जाता है, गढ़बोर और टिक्की, तो गढ़बोर राजसमंद के लिए। तो यहां पर चार भुजा जी का मेला जो है ये भरता है, ठीक है। हाँ मनोरी बिल्कुल स्वागत है आपका, ठीक है। आप कमेंट भी ना करो, करो करो कमेंट करो, से से करो डांस, ठीक है। क्या हाल है मनीष जी? बिल्कुल हाल बढ़िया, आप सुनाओ क्या हाल है आपके, ठीक है। सुमन जी बिल्कुल स्वागत है आपका, यूनिक, हाँ साउथ ईस्ट में। क्या बात है, यूनिक बेटा, समझ गया मैं तो साउथ ईस्ट कह रहा है आज, मतलब अक्सर देशांतर पढ़े हैं ऐसे लग रहा है, ठीक है, मुझे ऐसा लग रहा है। लेकिन यहां पर जो आपका आंसर होगा, आंसर होगा, आंसर होगा वो क्या होगा, तब मजा आएगा। और अभी तक तो किसी का आया नहीं है उत्तर, ठीक है, लेकिन आपके सामने मेले रख दिए मैंने, आठ मेले हैं, आठ के आठ मेले यहां याद कर लो। वीरपुरी का मेला जो है पाली के अंदर नहीं पड़ता है, वीरपुरी जोधपुर के मंडोर में, जोधपुर के मंडोर में ये मेला भरता है, मंडोर, ठीक है, मंडोर। सुइया मेला बाड़मेर है, सबको पता, कोई दिक्कत नहीं है। सुइया मेला याद कर लेना, पेपर में बाड़मेर से क्वेश्चन बनता ही बनता है, चाहे कनाना हो, गैर के लिए फेमस हो, ठीक है, मतलब बाड़मेर से क्वेश्चन बनता। बारह भाइयों का मेला धौलपुर है, बारह भाइयों का मेला धौलपुर है। चामुंडा माता जोधपुर है। केसरियानाथ अपना जो ऋषभदेव, ठीक है, केसरियानाथ या फिर इनको वो बोलते हैं इस, और जोहर मेला, जोहर मेला चित्तौड़गढ़ है। क्या है? जोहर मेला चित्तौड़गढ़। लालिया कालिया ध्यान रखना, पेपर में आया हुआ है, ठीक है, पेपर में आया हुआ। अब आपसे मैं क्वेश्चन पूछता हूं, नीला पानी का मेला किसका? नीला पानी का मेला, नीला पानी का मेला और बुढ़ा जोड़ का मेला। देखो होमवर्क अब चेंज होंगे आपके, ठीक है, होमवर्क में अब आपको पढ़ने हैं, अब आपको जो होमवर्क के अंदर पढ़ने हैं वो ये पढ़ने हैं, ठीक है। आ, जितनी भी है ना मस्जिद, जितनी भी मस्जिद है, मस्जिद, मस्जिद हो गए, उर्स हो गए, ठीक है, उर्स हो गए। त्योहार के अंदर थोड़ा सा डीप लेके जाता हूं। त्योहार में आपको सिंधी, ईसाई, ठीक है, सिख और जैन, ये त्योहार आपको पढ़ के आना है कल। तो मस्जिद, सिंधी, ईसाई, सिख, जैन, ठीक है, ये, और थोड़े बहुत हिंदू त्योहार, यानी पूरा टॉपिक जो है आपका त्योहारों के आसपास घूम रहा है। आज ये तीसरा या चौथा दिन है, ठीक है, तीसरा या चौथा दिन है। तो राइट आंसर यहां पर एक तो ये रॉन्ग है और एक ये रॉन्ग है, ठीक है, असंगत। आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। और वीरपुरी का मेला कब भरता है? तो वीरपुरी का मेला मंडोर में श्रावण माह के प्रथम सोमवार को भरता है। अपन पूरे पूरे सिलेबस को ध्यान में रखते हुए आगे चल रहे हैं। बताओ अब जल्दी से कमेंट बॉक्स में, ये रहा सुमेलित नहीं है। घनश्याम जी बिल्कुल इस क्लास को आप लो, आपकी प्रैक्टिस बहुत सारी होगी, ठीक है। और सेशन को जिन्होंने लाइक नहीं किया, लाइक कर दो एक बार बढ़िया बेहतरीन तरीके से, ठीक है। हाँ शिव जी बिल्कुल स्वागत है आपका। आज व्रत कौन कौन रखियो है? <laughs> थारी भाभी हुए नाराज, मैंने पीनी छोड़ दी है। नीला पानी, नीला पानी, अलबू, अलबू।
बहुत बेहतरीन। सचिन पादरडी करूली है, नीला पानी का मेला, ना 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 ना, नीला पानी अलवर, नीला पानी अलवर बोल रहे हैं। बताओ भाई यहां पर क्या गलत है, यहां पर क्या? ऊंट महोत्सव, मरु महोत्सव, थार महोत्सव, मारवाड़ महोत्सव, हाथी महोत्सव, ठीक है, हाथी महोत्सव। बताओ भाई जल्दी से क्या होगा आंसर इसका, ठीक है। देखो कम से कम आपको डेली तीस एक क्वेश्चन मिलते हैं, ठीक है, और हिंदी मिलती है। आज जो है थोड़ा भाई इधर उधर ट्रेनिंग में चला गया, ठीक है, वो होती है ना कोई मतलब बीएड करने के बाद में जो स्पेशल पढ़ाना पड़ता है स्कूल के अंदर, ठीक है, तो वो वहाँ चला गया। तो आज हिंदी की मुझे लग रहा है कि मैं आपको थोड़े या तो ऐसा ही कि जो आ रखे वो क्वेश्चन करवा दूंगा, ठीक है, वो करवा देंगे। फोर्थ शिफ्ट के जो है प्रशासनिक शब्दावली है वो क्वेश्चन करवा दूंगा मैं, ठीक है। बताओ भाई यहाँ पर क्या राइट आंसर होगा। यहाँ से जो गड़बड़ आ रही है, गड़बड़ वो आ रही है, गड़बड़ बिल्कुल आपने सही पकड़ ली। थार महोत्सव अप्रैल में मना, अप्रैल में नहीं होता, अप्रैल में नहीं होता, ठीक है। कहने का मतलब क्या, अप्रैल में नहीं होता, बाकी सब सही है। देखो बात अगर की जाए यहां से, ऊंट है, ये अपना राजस्थान का मैप है। अब ये ऊंट कहां कहां जाता है, तो ऊंट अभी फिलहाल तो यहां पर बीकानेर के अंदर है, ठीक है, तो जनवरी के अंदर ऊंट बीकानेर के अंदर है। फिर उसके बाद ये मरु जाएगा, जैसलमेर में जाएगा, ये लो जैसलमेर में आया, तो यहां से बेचारा बीकानेर से जैसलमेर ही तो आएगा, और कहां जाएगा, ठीक है, और कहां जाएगा बताओ, हैं, और कहां जाएगा। फिर उसके बाद बेचारा थार में आया, थार ये रहा अपना बाड़मेर साइड है ना, आ, ये पता है ना आपको थार महोत्सव कब, थार महोत्सव कहाँ मनाया जाता है, मरु महोत्सव कहाँ मनाया जाता है, ऊंट महोत्सव कहाँ मनाया जाता है, सब पता है ना, ठीक है। तो यहां पर आ गया थार। अब इसके बाद में ये मारवाड़ नहीं जाएगा, जोधपुर नहीं जाएगा, अब इस ऊंट का मन हो गया जयपुर में जाएगा ये यहां पर। तो आपको ध्यान रखना है कि पहले ऊंट महोत्सव, फिर मरु महोत्सव, फिर थार महोत्सव, फिर हाथी महोत्सव, हाथी महोत्सव, ठीक है, ऐसे करके। मारवाड़ महोत्सव तो लास्ट में आएगा, सितंबर अक्टूबर, सितंबर अक्टूबर, ठीक है, सितंबर अक्टूबर, सितंबर अक्टूबर। तो ये ध्यान रखना, पेपर में ऐसे क्वेश्चन आते हैं। दूसरी बात, जब भी पूछे ऊंट महोत्सव और हिंदी महीने में कब आता है, ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना एक वेरी इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो ये है कि भाई आ, मतलब पौष माघ है ना, जनवरी महीने में आता है, बात खत्म। जनवरी महीने के अंदर कौन सा महीना भरता है, जनवरी महीने के अंदर आपको ध्यान रखना पौष महीना, पीएमजे, ठीक है, पौष और माघ, तो पौष और माघ की बात है, पौष और माघ के अंदर जो है ये भरता है, ठीक है। ऐसे थोड़ा ध्यान रख लेना, हिंदी महीने इंग्लिश महीने कब आते हैं, ठीक है, फिर उसके बाद आगे बढ़ते जाएंगे, ठीक है, clear point to be noted यहाँ से। और दूसरा अभी हाल ही में न्यूज में है जैसलमेर के अंदर है ना, जैसलमेर के अंदर जो है रिफ राजस्थान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल भी मनाया जाएगा अभी फिलहाल, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, थार महोत्सव फरवरी मार्च का है। तो ऊंट, मरु, थार और हाथी, फिर मारवाड़ जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन बहुत बढ़िया, मलीनाथ पशु मेला। मुझे लगता है ये क्वेश्चन आपके लिए थोड़ा टफ पड़ जाएगा, लेकिन कोशिश करते हैं, होता है कि नहीं होता फिर मैं आपको बताता हूं एक इंपॉर्टेंट लिस्ट सरकार के डॉक्यूमेंट से। तो मल्लीनाथ पशु मेला कब भरता है? लेकिन बहुत डीप क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा डीप है। अगर मैं यहां से वैशाख देता, ज्येष्ठ देता, चैत्र देता तो ठीक था। आंसर तो सब में ही है, चैत्र है, लेकिन शुक्ल होगा, कृष्ण होगा, कौन सा होगा वो, वो कौन सा होगा, ये बहुत बड़ी बात है। अच्छा सही उत्तर गोला, ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ बहुत बढ़िया। और भाई लाइक नहीं किया, लाइक कर दो एक बार फटाफट, लाइक पहुंचा दो। सारा यूनिवर्स घूम आई मैं, ओ हो सर आप यहाँ हो, अरे प्रियंका थोड़ी मंगल ग्रह पे चली जाती, ठीक है, पाछो आनो ही को पड़तो। डोनाल्ड ट्रंप बिल्कुल स्वागत है, कैसे हो भाई डोनाल्ड ट्रंप? ट्रंप साहब आ गए एकदम। जेनेलिया डिसूजा को नहीं, जेनेलिया डिसूजा नहीं, वो कौन थी डिसूजा इनकी फिर, जूलिया, जूलिया डुकोरनो, ना ना, मनालिया, मैनालिया, मनारिया, बेचारी जेनेलिया डिसूजा उसको लेके आ गए तो फिर वो क्या करेगा? अरे क्या नाम है वो, अब तो याद ही नहीं आ रहा, ठीक है बताओ भाई। हाँ रांझा आर एस का, बिल्कुल बहुत बढ़िया। अब देखो, अब ध्यान से देखना, ये जो रिपोर्ट उठाई है मैंने कहां से उठाई पता है? एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से, ठीक है, जो आपके लिए बहुत लाभदायक है। क्लियर? तो ये चीज जो है कहां गई भाई, ये है, ठीक है। अब आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है क्योंकि बहुत बड़ी लाइन है, यहां से पेपर में आजकल क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। इस बार हाल में फिलहाल अगर बात करूं तो राजस्थान में जो पशु मेले हैं वो फिलहाल अब नहीं हो रहे, क्योंकि एक लंपा कोई बीमारी आ गई, लंपा, ठीक है, लंपा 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 कोई लकड़बंगा कोई बीमारी जो है ऐसी आ गई पशुओं के अंदर, तो इसलिए जो है ये मेले अब हो नहीं रहे, काफी टाइम हो गया, ठीक है, काफी टाइम हो गया। तो आपके लिए बहुत बड़ा सुनहरा अवसर है ये कि ये इसको आप है ना एकदम नजरों में बांध लो, क्योंकि इससे ज्यादा ऑथेंटिक आपको मिल ही नहीं सकता, ठीक है। पहले तो नाम देखो भाई, गोमती सागर जो मेला है वो बढ़ता है झालावाड़ के अंदर, गोमती सागर, कहीं गोतमेश्वर प्रतापगढ़ मत कर देना, गोतमी सागर है, गोमती सागर है, गोमती, ठीक है, सॉरी गो, गोमती। फिर है गोगा मेड़ी, गोगा मेड़ी सबको पता है हनुमानगढ़ है, गंगानगर मत कर देना गोगा मेड़ी, कभी भी पेपर में ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो वहां गड़बड़ हो जाती है, मामला एकदम है ना याद ही नहीं रहता वहां पर। श्री वीर तेजाजी जो है ये परबतसर में, नागौर में, ठीक है। अब ये बताओ तेजाजी का जन्म का स्थल कौन सा, जन्म स्थल तो परबतसर के अंदर मेला भरता है नागौर में। जसवंत मेला वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है आपको, भरतपुर के अंदर ही भरता है जसवंत पशु मेला, ठीक है, जसवंत प्रदर्शनी और पशु मेला। कार्तिक पशु मेला पुष्कर के अंदर है और ये अजमेर के अंदर भरता है, ठीक है, कार्तिक, बीकानेर मत कर देना।
बाबा रामदेव जो पशु मेला कई लोगों को लगता है जैसलमेर के अंदर है, लेकिन नहीं, नागौर के अंदर है। नागौर के अंदर सबसे ज्यादा मेले भरे जाते हैं, ठीक है। महाशिवरात्रि पशु मेला जो है करौली के अंदर है। कहां पर है? करौली के अंदर है महाशिवरात्रि पशु मेला करौली। मलीनाथ जो हमारे है वो बाड़मेर में, ये देखो सैत्र कृष्ण ग्यारह से, सैत्र कृष्ण ग्यारह से सैत्र शुक्ल ग्यारह, एक महीना पूरा भरता है, एक महीना। पशु मेला एक दिन दो दिन का थोड़ी होगा, कम से कम पंद्रह दिन का, महीने का तो होगा ही होगा, सिंपल सी बात है। बलदेव ध्यान रखना नागौर के अंदर है। तो रामदेव, बलदेव, ठीक है, तेजाजी, ये सारे के सारे कहां पर है? नागौर के अंदर है। और चंद्रभागा ये झालावाड़ के अंदर है। तो झालावाड़ के अंदर दो मेले पशु मेले, एक तो गोमती सागर है और एक चंद्रभागा पशु मेला है। क्या है? चंद्रभागा, ठीक है। थोड़ा सा मैं इसको यहां पर जो है एक ये यूज करता हूं ताकि थोड़ा सा आपकी सही रहेगा। यहां से थोड़ा कम दिख रहा होगा मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। तो ये सही है अब, है ना, अब सही है, अब यहां से आपके सही। तो अब आप ध्यान से देखना एकदम, है ना, नजर गड़ा के, ठीक है, ध्यान से कुछ चीजें याद करनी है, बाकी सारी याद नहीं करनी है, सिंपल। एक तो आपको ध्यान रखना, जो मेला आपको फंसाएगा वो आश्विन के अंदर एक ही मेला भरता है, पूरे पूरे मतलब इतने मेले हैं ना, उसके अंदर एक ही मेला भरता है आश्विन के अंदर, वो जसवंत है, ठीक है, जसवंत। तो जसवंत जो भरतपुर के अंदर जो मेला है ना, डेट याद नहीं करनी है, सिर्फ एक महीना याद करना। पेपर के अंदर हमेशा महीना चेंज होता है और कुछ नहीं होता। ये शुक्ल पांच से आश्विन शुक्ल चौदह तक पंद्रह दिन का जो है, ये लगभग दस एक दिन का मेला जसवंत पशु मेला, ठीक है, जसवंत पशु मेला वेरी इंपॉर्टेंट, टेन स्टार पॉइंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, पेपर में बनेगा, क्योंकि यहां से मैंने क्वेश्चन बनते हुए देखे और बिगड़ते हुए भी देखे, क्वेश्चन गलत हो जाते हैं, ठीक है, सिंपल। उसके बाद में टारगेट करोगे भाई यहां पर माघ महीने के अंदर बड़े बड़े मेले भरते हैं, ठीक है, माघ महीने के अंदर। तो माघ महीने के अंदर एक तो महाशिवरात्रि, तो म फॉर महाशिवरात्रि, म फॉर माघ, ठीक है, माघ, क्योंकि महाशिवरात्रि बड़ी नाम, बड़ा नाम है, तो माघ। बाबा रामदेव ये भी बड़े नाम है, ठीक है, तो माघ महीने के अंदर तो बाबा रामदेव और महा महाशिवरात्रि, ठीक है, ये दोनों मेले जो है डेट अलग अलग है, लेकिन माघ महीने के अंदर भरे जाते हैं, माघ महीने के अंदर भरे जाते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। उसमें भी अगर बात करें बाबा रामदेव का जो मेला वो माघ शुक्ल एकम से भरता है और शुक्ल पंद्रह तक है, ठीक है। और महाशिवरात्रि का जो पशु मेला है वो तो देखो भाई शुक्ल में भरता है और कृष्ण को खत्म होता है, तो ये आधा मतलब शुक्ल है आधा कृष्ण है। लेकिन रामदेव जी का जो मेला एकदम धौले दिन को, ठीक है, धौले दिन को, यूं याद कर लो, धौले दिन को, ठीक है, धौले दिन को। उसके बाद बात की जाए, आपको ध्यान रखना है दो मेले भरे जाते हैं, गोगा मेड़ी का और तेजाजी का। तो तेजाजी और गोगा जी दोनों नाम एक साथ ही आते हैं, ठीक है। इनका मेला भरा जाता है श्रावण के अंदर।
श्रावण के अंदर, ठीक है। तो अपने आपको ये थोड़ा ध्यान रखना है कि गोगा जी, हमें लगता है कि गोगा जी, गोगा जी से होगा तो कर्षण आएगा, नहीं, गोगा जी के अंदर मेले के अंदर जो पशु मेला भरेगा ना, वहां पर कहीं कर्षण नहीं आएगा। ये जो मैं आपको बता रहा हूं इसी से ही आपको याद होगा, नहीं तो नहीं होगा। शुक्ल पंद्रह से लेकर शुक्ल पंद्रह तक, यानी पूरा पूरा श्रावण शुक्ल से एक महीना भरता है और पूरे के पूरे है गोगा जी नाम, लेकिन कृष्ण महीना कहीं नहीं आ रहा, शुक्ल आ रहा है, ठीक है, शुक्ल आ रहा है। लेकिन वहीं पर तेजा जी, तेजा जी जो है भाद्रपद श्रावण शुक्ल पंद्रह से भाद्रपद कृष्ण अमावस्या तक है, ठीक है। तो दो ध्यान रखना है, ठीक है, क्लियर। गोमती सागर सबको पता वैशाख महीने के अंदर बढ़ता है, सबको पता गोमती सागर वैशाख महीने के अंदर, वैशाख महीने के अंदर। अब एक मेला आ रहा है जो आपको वेरी इंपॉर्टेंट है, वो याद करना, क्षेत्र वाले दो मेले हैं, एक मलीनाथ जी का मेला है, एक बलदेव पशु मेला है, ठीक है। ये अपने सत्र महीने के अंदर भरे जाते हैं, इसलिए पेपर के अंदर ये क्वेश्चन ज्यादा आता, मलीनाथ पशु मेला लूणी नदी के किनारे, ठीक है। मलीनाथ पशु मेले की डेट है सैत्र करसन ग्यारह से लेकर सैत्र शुक्ल ग्यारह तक, ठीक है, समझ गए। सैत्र करसन ग्यारह से लेकर सैत्र शुक्ल ग्यारह तक। और यहां पर बलदेव जी की बात करें तो ये सैत्र शुक्ल एकम से लेकर पंद्रह तक, ठीक है, पंद्रह मतलब पंद्रह तक, पंद्रह तक, ठीक है, सिंपल सी बात है। बाकी देखो कार्तिक, कार्तिक के अंदर ही भरेगा और क्या, तो कार्तिक पशु मेला पुष्कर वाला है, वो कार्तिक शुक्ल एकम से मार्गशीर्ष में भरेगा। और चंद्रभागा भी कार्तिक को भरता है, ठीक है, कार्तिक को भरता है। तो मेरे हिसाब से अब ये पॉइंट आपके क्लियर है, एक बार स्क्रीनशॉट ले लो और व्हाट्सएप पर टैग कर देना, कुछ चीजें आपको याद हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं। इस टाइम चाय है कंडीर कहीं का, ई टाइम चाय कौन पिए भाई है? तो राइट आंसर क्या होगा भाई इसका? मल्लीनाथ की जब भी बात होगी कृष्ण से स्टार्ट होगा, तो सैत्र शुक्ल तो नहीं होगा, ठीक है, ग्यारह आएगा, ये सही है। सैत्र कृष्ण कृष्ण ग्यारह से लेकर सैत्र शुक्ल ग्यारह तक, ग्यारह ग्यारह। मलीनाथ कुंडानाथ जो है कुंडा पंथ के प्रणेता थे, किसके थे? कुंडा पंथ के, कुंडा पंथ के प्रणेता थे, ठीक है, कुंडा पंथ के प्रणेता थे। पेपर में क्वेश्चन बनता ही बनता मल्लीनाथ जी से, मल्लीनाथ जी से जो है क्वेश्चन बनता ही बनता, ये मान के चलो आप, ठीक है। मल्लीनाथ, मल्लीनाथ से रिलेटेड पेपर में क्वेश्चन बनता ही बनता, रावल मल्लीनाथ, ठीक है। तो रावल मल्लीनाथ के बारे में और बात की जाए तो बाड़मेर जिले के मेवा नगर के ये जो है शासक राव सलका जी के ज्येष्ठ पुत्र थे। किसके थे? राव सलका जी के। और इनके नाम पर ही जो है मालानी नाम पड़ा था। और मूणोद नैणसी ने इनके बारे में बहुत कुछ बोला है, ठीक है। मतलब ये राव सलखा जी के पुत्र थे और मूणोद नैणसी ने बोला कि मल्लीनाथ केवल सिद्ध पुरुष ही नहीं थे, अपितु देवताओं के चमत्कार भी थे और भविष्य की घटनाएं भी जान लेते थे। पेपर के अंदर ये क्वेश्चन कई बार आता है कि लूणी नदी के किनारे बसे बाड़मेर जिले के तिलवाड़ा गांव में इनका मंदिर बड़ा फेमस है। चैत्र महीने में मेला लगता है, सबको पता है, अभी मैंने बताया आपको, ठीक है। तो ये थोड़ी सी आपको ध्यान रखना, क्लियर। और इसके अलावा बात करें इनके जो वंशज है वो रावल कहलाते हैं, ठीक है। क्या कहलाते हैं? रावल पदवी जो इन्होंने धारण की थी, इसलिए नाम पड़ा रावल मल्लीनाथ, रावल मल्लीनाथ, रावल मल्लीनाथ, ठीक है, मल्लीनाथ, रावल मल्लीनाथ, ठीक है। ये थोड़ा सा ध्यान रखना, यहां से पेपर में बन सकता है क्वेश्चन, ठीक है, क्वेश्चन बन सकता है। बाकी इसको एक बार देख लेना आप, है ना, बहुत सारी चीजें इसके अंदर दे रखी है जो यहीं से पेपर में बनते हैं क्वेश्चन, जो भी आते हैं ना वो पेपर में, वो अपने एग्जाम में जो आपने सुन नहीं रखे होते हैं वो सारे के सारे इस जगह से ही बनते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन जो हमारा है वो ये रहा कि क्वेश्चन जो है वो ये है, वीर तेजाजी पशु मेला लगता है। अभी बताया था वीर तेजाजी, बताओ अब अब तो हो जाएगा सही। वीर तेजाजी पशु मेला अभी याद करवाया, अभी अभी याद करवाया कि गोगा जी याद है, गोगा जी याद है तो तेजाजी याद हो ही जाएगा, ठीक है। तो बस श्रावण शुक्ल पंद्रह से भाद्र शुक्ल पंद्रह, श्रावण शुक्ल पंद्रह से पूर्णिमा, श्रावण शुक्ल पंद्रह से भाद्रपद अमावस्या, श्रावण कृष्ण पंद्रह से श्रावण शुक्ल पंद्रह, ठीक है। बताओ भाई, वीर तेजाजी पशु मेला, वीर तेजाजी पशु मेला। आज रायता बोलो कौन है? महादेव की लाडली रविता, आंसर आएगा तब देखेंगे, है ना, ठीक है। क्या बात है, आज लाइक हो गए पचास, अरे वाह मौज कर दी। सुमन चौधरी बहुत बढ़िया, बताओ। हाँ इस बार सर जूम तो कीजिए। अर्जुन बेटा जूम है, ये लो जूम आई जूम। बताओ भाई, क्या क्लासें ज्यादा होती ना तो थोड़ा सा टाइम कम मिलता है। हाँ प्रीता बहन आप मेरी तरफ से हो या देविका की तरफ से? बलराम, अरे ओ बलराम तू दो एक मेरे कनु ले झापट, ठीक है। फिर बोली मम्मी, हाँ मम्मी कहीं है रे, बताओ भाई। हाँ जी आर बोल रही है, कैसी चल रही है तैयारी दोस्तों? काफी टाइम बाद आई हूं मैं, आओ आओ, बिल्कुल स्वागत है आपका, ठीक है। सब बढ़िया चल रही है, इनकी तैयारी लगे हुए हैं बस बेहतरीन तरीके से। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है भाई क्या होगा? अरे सिंपल सा उत्तर है सी ऑप्शन। अभी बताया था, अभी बताया था कि कहीं ना कहीं कृष्ण आएगा, कृष्ण का मतलब अमावस्या ही होता है बेटा, ठीक है। तो ये शुक्ल और ये शुक्ल तो ये तो नहीं होगा, शुक्ल पूर्णिमा ये भी नहीं होगा, ठीक है। अब कृष्ण और शुक्ल, लेकिन पहले शुक्ल आएगा फिर कृष्ण आएगा, तो शुक्ल बोलो और कृष्ण बोलो बात तो एक ही है, बात तो एक ही है ना। पूर्णिमा बोलूं या शुक्ल बोलूं एक ही बात है, और अगर अमावस्या बोलूं कृष्ण बोलूं एक ही बात है, ठीक है। कृष्ण, यहां पर राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, सी फॉर कहो ना प्यार। ये बलराम मतलब ठीक है। हाँ नहीं, यूनिक स्टूडेंट ओबीसी वाले तैयारी, ओबीसी वालों को बिल्कुल न्याय मिलेगा, ठीक है। हाँ।
तैयारी छोड़नी नहीं है भाई, तैयारी छोड़ोगे तो फिर क्या करोगे बताओ। सर आप ऐसे कैसे कर लेते हैं? ये हमें आंतरिक टैलेंट है। ज्वालामुखी कैसे आंतरिक जो है ज्वालामुखी इस तरीके से, ठीक है। अगला अगला क्वेश्चन, नीला पानी का मेला किस जिले में लगता है? ये रहा। ओ हो हो, क्या क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है। सी फॉर काली बिल्ली, <laughs> ठीक, सी फॉर काली बाई का काला प्यार, ठीक है, सी फॉर काली बाई का काला प्यार। बताओ भाई, तो तुम हो चुके हो गलत। सर हमारी भीलनी भाभी को देखो, भीलनी भाभी को नहीं। ओ भाई वेजिटेबल का पे, वेजिटेबल का थैला जाएंगे। अच्छा वेजिटेबल का थैला चलाएंगे ना ना, ठीक है। अरे जी आर जयपाल रुक जा, मैं पढ़ा ही रहा हूँ, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन के उत्तर देने पहले मैं बिल्कुल अलवर नहीं होगा भाई, डूंगरपुर है। क्या है डूंगरपुर, इसका राइट आंसर है डूंगरपुर, डूंगरपुर। नीलकंठ का आता तो ठीक है कि अलवर होता, लेकिन इसका आंसर डूंगरपुर होगा, ठीक है, डूंगरपुर, डूंगरपुर। आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अब अगले क्वेश्चन बड़े खतरनाक है, पॉलिटी के आने वाले एक क्वेश्चन ये रहा, खांगड़ी मेला और सिंदरू का मेला किस जिले में लगता है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन जयपाल जी बताओ फटाफट, खांगड़ी मेला और सिंदूरू मेला किस जिले में लगता है? सिरोही, बाड़मेर, पाली, जोधपुर और चूरू। अवनी का आंसर भी आ गया। अवनी बेटा मुर्गा बन जा, ठीक है। बाड़मेर तो नहीं होगा, कतई नहीं होगा, है। जब देखो तब बाड़मेर ही उत्तर आवे। जब देखूं मैं थारी लाल पीली अंखियां ढोला, जब जब देखूं मैं ढोला थारी लाल पीली अंखियां, माने लिया दो ले रही हो सा, ठीक है। बताओ भाई राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा खांगड़ी पाली के अंदर है। तो खागड़ी हो गया और सिंदरू मेला हो गया, ये कहां बढ़ता है? पाली के अंदर, ये ले, ठीक है, ये कटा चालान। अगला क्वेश्चन बहुत बढ़िया, राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान प्रभाव पड़ता, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान प्रभाव पड़ता है या नहीं पड़ता है? एक मिनट चेक करते हैं। अच्छा अच्छा, और भी तो है इसके अंदर, ऑप्शन है, ऑप्शन अब सही होगा। अब बताओ, राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान प्रभाव पड़ता है, सबको पता है। राष्ट्रीय आपातकाल की बात की जाए, राष्ट्रीय आपातकाल की बात की जाए तो क्या होगा? Article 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 तीन सौ बावन, आर्टिकल तीन सौ बावन।
लेकिन राष्ट्रीय आपातकाल का वर्णन नहीं दे रखा, नाम नहीं दे रखा, ये नाम संविधान के अंदर नहीं है, ठीक है, सिंपल सी बात है, ध्यान रखना आपको। तो यहां पर आर्टिकल तीन सौ बावन, राष्ट्रपति शासन की बात करें तो आर्टिकल तीन सौ छप्पन जो राजस्थान में कितनी बार लागू हो चुका है, चार बार, ठीक है। अभी क्वेश्चन बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन आएंगे, अच्छे से क्वेश्चन आएंगे। और एक है आर्टिकल तीन सौ साठ जो फाइनेंशियल इमरजेंसी, वित्तीय आपातकाल, वित्तीय आपातकाल, ठीक है, वित्तीय आपातकाल, वित्तीय आपातकाल। बताओ भाई जल्दी से, अब इसका राइट आंसर क्या होगा, क्या होगा, क्या लग रहा है बेटा? सभी उत्तर नहीं हो सकता, कभी नहीं होता, सभी उत्तर तो हो ही नहीं सकता। क्यों? राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान प्रभाव पड़ता है, ये तो बिल्कुल सही है, ठीक है। लोकसभा विधानसभा के कार्यकाल पर पड़ता ही पड़ता है, ठीक है, मौलिक अधिकार पर तो पड़ता ही पड़ता है, लेकिन नीति निर्देशक तत्वों पर थोड़ी पड़ता है। डीपीएसपी पे क्या प्रभाव पड़ता है? डीपीएसपी पे, डीपीएसपी पे बताओ। और वैसे हो भी जाना चाहिए, सही भी होना चाहिए, ठीक है, सभी भी उत्तर हो सकता है, सभी भी हो सकता है, लेकिन इनडायरेक्टली है ना, वहां पर मेंशन नहीं कर रखा डीपीएसपी के बारे में, ठीक है, क्योंकि जो भी काम होगा ना वो फिर केंद्र के अधीन आ जाएगा। किसके अंदर आ जाएगा? केंद्र के अधीन आ जाएगा, ठीक है। तो राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान जो प्रभाव पड़ता है, यहाँ पर जो राइट आंसर वो होगा एक तीन चार। क्या होगा? सी फॉर कालीबाई का काला बिल्ला, ठीक है, काला बिल्ला। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति अनुच्छेद के बने राष्ट्रपति शासन के बारे में असत्य कथन। कितनी मेहनत की इस क्वेश्चन के लिए बताओ आप, इस क्वेश्चन के लिए कितनी मेहनत हुई है। अगर आपने इमरजेंसी पढ़ा है, है ना, अगर आपने इमरजेंसी पढ़ा है तो इस क्वेश्चन को बहुत बेहतरीन तरीके से आप खेल जाओगे, इस क्वेश्चन को आप बहुत बेहतरीन तरीके से खेल जाओगे। एक ऑप्शन और है, एक ऑप्शन और है, अब बताओ इनमें से कोई नहीं, ठीक है। राष्ट्रपति शासन के बारे में असत्य कथन है, क्या है? गलत कथन है, और इससे बहुत सारी जानकारी मिलेगी आपको, बहुत सारी जानकारी मिलेगी। बताओ अब बताओ राइट क्या है? अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के बारे में राष्ट्रपति शासन दे रखा है, लागू होने के दो माह में संसद के दोनों सदनों से पारित हो तो छह महीने के लिए, ठीक है। सबसे ज्यादा बार राष्ट्रपति शासन मणिपुर और बिहार में लगाया जा चुका है, ठीक है। सबसे पहले राष्ट्रपति शासन पंजाब राज्य उन्नीस सौ इक्यावन में लगा। छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में एक बार भी राष्ट्रपति शासन नहीं लगा है, और इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। अच्छा, गाय तोड़े हुए पूरे दिन गाय तोड़े हो, ठीक है, बताओ बताओ।
सबका आ रहा है सी, सबसे ज्यादा राष्ट्रपति। रुको एक मिनट, पहले आपकी समस्या का समाधान करते हैं। President rule by state wise, ठीक है, लक्ष्मीकांत देखोगे मिल जाएगा आपको, है ना। ये क्वेश्चन आ रखा है एसआई के अंदर, president rule, president rule by state wise. अब ध्यान से देखना, ठीक है, यहां से तो देखो भाई सबसे ज्यादा बार, सबसे ज्यादा बार, ठीक है, आठ बार तो बिहार में लग रखा है, आठ बार, आठ बार बिहार में है, ठीक है, और आठ बार ही जम्मू कश्मीर के अंदर है, आठ बार ही जम्मू कश्मीर के अंदर है, ठीक है, और दस बार मणिपुर है, वेरी इंपॉर्टेंट, सही है, ठीक है, दस बार मणिपुर के अंदर है। सबसे ज्यादा जो प्रेसिडेंट रूल है वो मणिपुर के अंदर है, देख रहे हो आप, मणिपुर के अंदर बहुत ज्यादा बार है, ठीक है। अब जैसे वहां के लोग पढ़ते होंगे ना वहां पर, तो वहां पर उनको ये याद करना पड़ता है कि दस बार हमारे यहाँ पर प्रेसिडेंट रूल लग चुका है मणिपुर में, आर्टिकल तीन सौ छप्पन, ठीक है, आर्टिकल तीन सौ छप्पन, आर्टिकल तीन सौ छप्पन, ठीक है। उड़ीसा के अंदर छह बार है, उड़ीसा के अंदर छह बार है, ठीक है, और पौंडुचेरी के अंदर सात बार लग चुका है, सात बार। आठ बार पंजाब के अंदर है, पंजाब के अंदर भी आठ बार लगा हुआ, आठ बार, ठीक है, आठ बार। राजस्थान में चार बार है। तो राजस्थान की देखो डेट देख सकते हो आप कि पहला तेरह मार्च उन्नीस सौ सड़सठ, ठीक है, दूसरा उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ सतहत्तर, तीसरा सोलह फरवरी उन्नीस सौ अस्सी और चौथा पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे। पहला जो लगा था उसका कारण क्या था भाई, indecisive outcome of election, election की वजह से, ठीक है। दूसरा जो लगा था चौवन डेज का था वो राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ सतहत्तर, वहां पर ध्यान रखना government dismissed in spite of Haridev Joshi enjoying majority support in assembly, है ना। तो गवर जो है मतलब हरिदेव जोशी को जो है पूर्ण बहुमत नहीं मिल पाया इस तरीके से। तीसरा जो लगा वो government dismissed in spite of Bhairon Singh Shekhawat enjoying majority support assembly, ठीक है, तो इनको बहुमत नहीं मिल पाया इसलिए जो है लग गया। इस तरीके से आपको यहां से ध्यान रखना है। तो इस क्वेश्चन के अंदर हो सकता है डिस्प्यूट हो जाए, ठीक है। अब जैसे नौ बार है तो उत्तर प्रदेश के अंदर नौ बार लग चुका है उत्तर प्रदेश के अंदर, लेकिन सबसे ज्यादा तो मणिपुरी है, है ना, सबसे ज्यादा तो मणिपुरी है। तो इस क्वेश्चन को ढंग से देखो यहां पर कि ये ये तो राइट है, पहला तो राइट है, ठीक है, दूसरा भी राइट है।
सॉरी, ठीक है, दूसरा भी राइट है। सबसे ज्यादा बार राष्ट्रपति शासन मणिपुर और बिहार में है ना, यहां पर ये रॉन्ग हो सकता है, ठीक है। क्यों हो सकता है? मणिपुर के अंदर तो दस है, लेकिन यूपी के अंदर भी नौ है, बिहार के अंदर आठ है, तो और नहीं बोल सकता मैं, है ना, और नहीं बोल सकता, इसलिए सी रॉन्ग है, सी रॉन्ग है, ठीक है, सी रॉन्ग है। सबसे पहले राष्ट्रपति शासन पंजाब में, ये सही है। और छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में एक बार भी राष्ट्रपति शासन नहीं लगा है, इसमें थोड़ा सा डाउट है, इसमें थोड़ा सा डाउट है, ये तो बहुत ज्यादा डीप हो गया, ठीक है। लेकिन आपको यहां से जो है थोड़ी पहचान मिली कि भाई ऐसे भी क्वेश्चन बन सकते हैं, क्योंकि पेपर में ऑलरेडी क्वेश्चन बने हुए हैं ऐसे, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर बात करता हूँ, छत्तीसगढ़ है क्या कहीं? छत्तीसगढ़ अगर हो जाए तो ठीक है, उत्तर प्रदेश है, तमिलनाडु, सिक्किम, राजस्थान है, पंजाब है, उड़ीसा है, नागालैंड है, मिजोरम है, मेघालय है, मणिपुर है, महाराष्ट्र है, केरला है, कर्नाटक है, झारखंड है, छत्तीसगढ़ के अंदर नहीं है भाई, है ना। असम है, आंध्रा है, छत्तीसगढ़ के अंदर नहीं। बहुत बढ़िया, एक बहुत बढ़िया फैक्ट आपके लिए निकला है कि छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में नहीं लगा है। तेलंगाना तो अभी बना है, तो छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में एक बार भी राष्ट्रपति शासन नहीं लगा है, ठीक है, समझ गए। तो यहां पर जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा भाई, वो होगा यहां पर सिंपल सी बात है, वो ये होगा, ठीक है, सी ऑप्शन। क्या होगा? सी ऑप्शन राइट है, सी ऑप्शन राइट है। बताओ, पॉइंट टू बी नोटेड। राजा रानी की छतरी कहाँ बताओ रे टाबरो, अंकित राजा रानी है मणिपुर में दस, उत्तर प्रदेश में नौ बार है, उत्तर प्रदेश में नौ बार है, नौ नौ बार है, कर्नाटक में सात, आज तक एक सौ अट्ठाईस बार राष्ट्रपति शासन, इंदिरा गांधी के समय पचास बार, ठीक है, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ। वित्तीय आपातकाल के बारे में गलत कथन है, वित्तीय आपातकाल के बारे में गलत कथन है। ऐसे क्वेश्चनों को भाई टैग किया करो, है ना, ऐसे क्वेश्चनों को टैग किया करो, बहुत मेहनत लगती है, बहुत ज्यादा मेहनत लगती है। आप देख रहे हो इस क्वेश्चन का लेवल, ये छह ऑप्शन मुझे कोई शौक थोड़ा ही है, ठीक है। मैं तो ये इतना ही बोल सकता था वित्तीय आपातकाल के बारे में कौन सा आर्टिकल है, खत्म। लेकिन आपको छह ऑप्शन दिए जा रहे हैं, इसका मतलब कुछ अलग है, ठीक है, कुछ अलग है, इसलिए तो दिए जा रहे हैं ना, इसलिए तो दिए जा रहे हैं, समझ रहे हो आप। तो शेयर में, लाइक में और इसमें कोई कमी नहीं होनी चाहिए। बताओ जल्दी से फटाफट। हाँ रविता, ठीक है, राइट आंसर क्या होगा अब?
कट गया चालान, कट गया। वित्तीय आपातकाल के बारे में आर्टिकल 360 बिल्कुल सही है। घोषणा के दो माह बाद संसद की स्वीकृति जरूरी, ठीक है। एक बार लागू होने के बाद अनिश्चित काल, वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। नागालैंड में वित्तीय आपातकाल नहीं लागू होता। भारत में अब तक एक बार भी आपातकाल नहीं लगा, ये वाला है ना। भारत में अभी तक ये क्वेश्चन गलत हो सकता है क्योंकि भारत में अभी तक बात वित्तीय आपातकाल की हो रही तब सही है, है ना। ऐसे मत मानना कि भारत में अभी तक एक बार भी ये वित्तीय आपातकाल की बात हो रही, बिल्कुल सही है, आज तक नहीं लगा, ठीक है। जब वित्तीय आपातकाल लगता है तो बहुत सारे लोगों की सैलरी कट जाती है, ठीक है, यहाँ तक कि सीजे की भी। भारतीय संविधान में भी वीमर संविधान यानी जर्मनी और भारत सरकार अधिनियम 1935 से भी आपातकालीन प्रावधानों को लिया, बिल्कुल सही है। यहां पर जो गलत आंसर है वो ये है, जम्मू कश्मीर के अंदर, जम्मू कश्मीर के अंदर वित्तीय आपातकाल लागू नहीं होता, ठीक है। जम्मू कश्मीर के अंदर वित्तीय आपातकाल लागू नहीं होता। हाँ बिल्कुल, ऋतु बोल रही है क्वेश्चन पैटर्न बहुत ही अपस्पालो लगता नागालैंड में, ठीक है, ठीक है, यहाँ पर राइट है। तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर, मतलब गलत कथन कौन सा है, नागालैंड नहीं है, जम्मू कश्मीर है, बाकी सब सही है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, ठीक है। अब एक बार जल्दी से आ जाओ, अपन बात कर लेते हैं जो इस टाइम जो लगा था ना ये वाला, ठीक है, इंदिरा गांधी के समय आपातकाल, इसको थोड़ा देख लो, है ना, इसको थोड़ा देख लो क्योंकि यहां से क्वेश्चन पेपर में बन सकता है। एक तो आरएस के अंदर आया हुआ है, प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जिन्होंने भारत के राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद से राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कराई। आप सबको पता है राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कौन करता है, घोषणा कौन करता है, राष्ट्रपति, ठीक है। उस टाइम पेपर में यह क्वेश्चन बन सकता है कि उस टाइम राष्ट्रपति कौन थे। ऑप्शन में ज्ञानी जैल सिंह भी आ सकता है, फखरुद्दीन अली अहमद भी आ सकता है, तो आपको ध्यान रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट नाम है ये फखरुद्दीन अली अहमद। इनके बारे में तो कहा जाता है कि इंदिरा गांधी जो बोलती थी वही करते थे। इन्होंने तो ये भी तारीफ की है कि इंदिरा गांधी जो है हमारे लिए कितनी ये वो इस तरीके से, मतलब है ना, पूरा एकदम ये शोभा नहीं देता किसी भी राष्ट्रपति को ऐसे, ठीक है। तो फखरुद्दीन अली अहमद, फखरुद्दीन अली अहमद। दूसरा यहां पर इनको बोलते हैं काला अध्याय, ठीक है। अगर आप ध्यान रखो स्पेशल डेट तो पेपर में आई हुई डेट है ये 25 जून से लेकर 21 मार्च उन्नीस सौ सत्तर सतहत्तर, ये काला अध्याय अपने पूरे देश के अंदर है ना, 25 जून को लागू हुआ था, 25 जून 1975 की रात को। तो ये स्पेशल डेट आरएस के अंदर आई हुई है 18 के अंदर, 18 के पेपर में पूछ रखी ये वाली डेट, ठीक है, ये वाली डेट। अब आप ये बताओ आर्टिकल तीन सौ बावन कितनी बार लग चुका है इंडिया के अंदर, आर्टिकल तीन सौ बावन इंडिया के अंदर कितनी बार लग चुका है, फटाफट बताओ। इसके अलावा बात करें जय नारायण प्रकाश ने जो है भारतीय सर्व भारतीय इतिहास की सर्वाधिक काली अवधि किसने कहा, जयप्रकाश नारायण ने कहा। किसने कहा, जयप्रकाश नारायण ने कहा। इस टाइम नसबंदी अभियान चलाया गया, ठीक है, इस टाइम नसबंदी अभियान चलाया गया, बहुत सारी चीजें जो है यहाँ पर करी गई थी, बहुत सारे बड़े बड़े नेताओं को जो है जेल के अंदर डाल दिया, ठीक है, जैसे ये लोग।
संजय गांधी का एक जो है आपातकाल के दौरान एक लोकप्रिय नारा था, आपातकाल के तीन दलाल संजय, विद्या और बंसीलाल, ठीक है। ऐसे करके यहाँ पर कुछ लाइनें भी दे रखी है, ठीक है। इसको एक बार आप देख लेना थोड़ा थोड़ा। ये लोग जो है इसके टाइम जेल में डाल दिया, इनके टाइम बहुत खतरनाक तानाशाह थी, ठीक है। तो इस टाइम कौन कौन जेल में गए पता है आपको? बड़े बड़े लीडर जेपी, जयप्रकाश, मोरारजी, आडवाणी, अशोक मेहता, वाजपेयी तक सबको अरेस्ट कर लिया इसके टाइम। आर्टिकल तीन सौ बावन ये लगा था उन्नीस सौ पचहत्तर के दौरान, ठीक है, उन्नीस सौ पचहत्तर के दौरान लगा था। क्लियर? तो ये थोड़ा बात ध्यान रखना, पेपर के अंदर आ सकती है यहां से बातें, ठीक है। तो क्लियर। दूसरा यहां से जो है बयालीस संविधान संशोधन, इसके अंदर भी बहुत सारे जो है प्रावधान किए गए, ठीक है। और यहां पर एक आयोग है, शाह आयोग। तो शाह आयोग जो है ये इसी से रिलेटेड है, है ना। शाह आयोग भारत सरकार का जो है ये इसी से रिलेटेड है। मतलब शाह आयोग की बात करें तो शाह आयोग जो है ये जब थर्ड, ये जब लगा था ना उन्नीस सौ पचहत्तर का राष्ट्रीय आपातकाल, तब ये आयोग बैठाया गया था, शाह आयोग। तो ध्यान रखना, पेपर में पूछा जा सकता, कहीं ना कहीं मिल जाए आपको तो शाह आयोग। तो अब इसको तो जेसी शाह जो है इसके अध्यक्ष थे, शाह आयोग, ठीक है, शाह आयोग। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अब अपना जो अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में द्वितीय राष्ट्रपति शासन कब और किस कारण से, और उस समय मुख्यमंत्री कौन था? उस समय मुख्यमंत्री कौन था? क्योंकि रेगुलर ये चल रही है विधानसभा वाला, विधानसभा का पोर्शन आपके रेगुलर चल रहा है तीन चार दिन से। विधानसभा, speaker, deputy speaker, pro tem speaker और लीडर ऑफ अपोजिशन, कल आपको ये तैयार करके आने हैं। बताओ। अरे अंकित रुक जा, ठीक है। <laughs> जयपाल, हाँ क्या हुआ जयपाल? सुमन सेशन कैसा लग रहा है? जो नए आए भाई सबका स्वागत है ना। कुमार बीकानेर सब है ना, जितने भी लोग हैं भाई, खास करके रीट वाले, बिल्कुल। हाँ ये देखो आंसर आ गया, किसका आंसर आया? ये आंसर किसका है सर? क्या टाइम हो गया? कहाँ टाइम हुआ है? हाँ महादेव की लाडली ने बताया एकदम रायता बना के, बढ़िया देसी रायता। उन्नीस सौ बासठ के अंदर लगा, उन्नीस सौ इकहत्तर के अंदर लगा, उन्नीस सौ पचहत्तर, चार बार आर्टिकल तीन सौ बावन का यूज हो चुका है, ठीक है। और सचिन ने बताया कि उन्नीस सौ बासठ चीन के द्वारा आक्रमण, जवाहरलाल नेहरू उन्नीस सौ इकहत्तर पाकिस्तान के द्वारा आक्रमण, इंदिरा गांधी उन्नीस सौ पचहत्तर आंतरिक अशांति, बिल्कुल सही, आंतरिक अशांति। फिर उसके बाद जो है वो चेंज किया गया, ठीक ठीक है। अगला बताओ भाई, अगला बताओ। बहुत बढ़िया। राजस्थान में द्वितीय राष्ट्रपति शासन कब और किस कारण, कब और किस कारण, और उस समय मुख्यमंत्री कौन थे? बहुत बढ़िया क्वेश्चन पूछा, बहुत बढ़िया क्वेश्चन।
ठीक है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन पूछा, बताओ भाई जल्दी से क्या होगा इसका राइट आंसर। ठीक है, उन्नीस सौ सड़सठ, देखो पहली बात तो ध्यान रखो, बात हुई है दूसरे की, तो आंसर तो होगा उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ बानवे। उत्तर तो होगा इसमें से सतहत्तर में से। ठीक है, तो सतहत्तर में से इसका मतलब ये रॉन्ग, ये रॉन्ग। अब बताओ उन्नीस सौ सतहत्तर गैर कांग्रेसी सरकार हरिदेव जोशी, उन्नीस सौ सतहत्तर स्पष्ट बहुमत भैरव सिंह शेखावत, उन्नीस सौ सतहत्तर उन्नीस सौ पचहत्तर का राष्ट्रीय आपातकाल हरिदेव जोशी। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, चैलेंजिंग क्वेश्चन है आपके लिए। ठीक है, चैलेंजिंग क्वेश्चन है ये, और यहां पर आप गेम खेल चुके हो। ठीक है, आपका चालान लगभग कट चुका है इस क्वेश्चन के अंदर। पंद्रहवें क्वेश्चन ने आपको हिला दिया, पंद्रहवें क्वेश्चन ने जो है आपको एकदम डोडा पिला दिया। ठीक है, एकदम डोडा पिला दिया, उम्मीद से ज्यादा जो है गलत किया है। ठीक है, और सबका गलत है, सबका। सी तो हो ही नहीं सकता, कतई नहीं हो सकता। ठीक है, कतई नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता, क्यों नहीं हो सकता भाई साहब? भैरव सिंह शेखावत कैसे होगा? ठीक है, यहां जो राइट आंसर वो ये होगा, अभी बताया था आपको मैं, अभी मैंने अभी जस्ट, ठीक है, अभी जस्ट आप ध्यान से देखो, मैंने आपको ये बताया था इस टाइम। ठीक है, इस टाइम आप ध्यान से देखना, राजस्थान की बात करेंगे, राजस्थान, राजस्थान, ठीक है, तो ए ए मिजोरम, उड़ीसा, पुडुचेरी और राजस्थान। ठीक है, अब ध्यान से देखना, तो पहला हरिदेव जोशी नहीं, पहला तो अपने मोहनलाल सुखाड़िया, दूसरा हरिदेव जोशी, ठीक है, दूसरा हरिदेव जोशी, तीसरा भैरव सिंह शेखावत और चौथा भैरव सिंह शेखावत। तो सबसे ज्यादा अगर बात करें तो भैरव सिंह शेखावत के समय लगा। किसके समय? भैरव सिंह शेखावत के समय। ठीक है, दो बार। क्लियर? यानी शुरुआत में अगर मैं बात करूं यहां से, शुरुआत में अगर आपसे बात की जाए यहां से, तो आपको ध्यान रखना है कि मोहनलाल सुखाड़िया बिल्कुल सही है, ये सही है, ये सही है। ठीक है, दूसरा जो लगा वो इस टाइम हरिदेव जोशी, ठीक है, हरिदेव जोशी। तीसरा जो लगा उन्नीस सौ सतहत्तर स्पष्ट बहुमत भैरव सिंह शेखावत, ठीक है, उन्नीस सौ अस्सी वाला, उन्नीस सौ अस्सी है ना, उन्नीस सौ अस्सी थे भैरव सिंह शेखावत। और फिर उन्नीस सौ बानवे, फिर उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ बानवे, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन और भी बढ़िया है, और बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है।
ये क्वेश्चन हमारा है, ये असुमिलित है, राष्ट्रपति शासन, राज्यपाल और मुख्यमंत्री। मजा आ गया, ठीक है। कुछ चीजें आपको बता दी जाती पहले ही है ना, क्वेश्चन आते ही पहले, उससे पहले ही आपका जो रिवीजन हो जाता है, तो आप कोशिश करते हो कि ये मैं आंसर दे सकता हूं इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर दे सकता हूं। क्या अगर ऐसे क्वेश्चन आप करोगे तो पेपर में कितने भी कैसे भी टफ क्वेश्चन आए आप कर लोगे यार, बढ़िया बढ़िया तरीके से कर ले जाओगे। बताओ, ये परेशान हो गई कि रघुकुल तिलक हरिदेव जोशी, 77 की बात हो रही है। 67 संपूर्णानंद मोहनलाल सुखाड़िया, 80 रघुकुल तिलक भैरव सिंह शेखावत, 92 वेदपाल त्यागी भैरव सिंह शेखावत, ठीक है। क्या आंसर होगा? पिट्टू सूरज बोल रहे हैं इन मार्चो बाद, इन मार्चो बाद क्या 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 हुआ, क्या हुआ? <laughs> मजा आ रहा है, क्वेश्चन गलत हो रहे हैं, मजा आ रहा है। ये गलत है, राज्यपाल बलीराम भगत। क्यों भाई? ये सही है, रघुकुल तिलक भी सही है, रघुकुल तिलक भी सही है, रघुकुल तिलक भी सही है, ठीक है, रघुकुल तिलक भी सही है। पॉइंट टू बी नोटेड, यहां से जो गड़बड़ है वो ये है कि एम चन्ना रेड्डी है, एम चन्ना रेड्डी है, ठीक है, ध्यान रखना। तो वेदपाल त्यागी नहीं है, त्यागी नहीं है। तीसरा जो आपको ध्यान रखना, इसके समय सिर्फ सिर्फ रघुकुल तिलक ही होंगे, ठीक है, बाकी इनके अंदर तो दो दो राज्यपाल और भी थे, दो दो राज्यपाल और भी थे, ठीक है। तो यहां से ध्यान रखना, रेड्डी बलीराम भगत यहां पर थे, तो एम चन्ना रेड्डी और बलीराम भगत, ठीक है। रघुकुल तिलक के साथ त्याग, त्याग है ना, वेदपाल त्यागी इसके समय थे, रघुकुल तिलक और वेदपाल त्यागी। बाकी चीजें क्लियर है। 67 के अंदर मोहनलाल सुखाड़िया, 77 के अंदर हरिदेव जोशी, 80 के अंदर भैरव सिंह शेखावत, 92 के अंदर भैरव सिंह शेखावत। सबसे ज्यादा समय की बात करें राष्ट्रपति शासन तो ये वाला था, एक साल लगभग, ठीक है। फिर उसके बाद ये वाला तीसरा, फिर उसके बाद में दूसरा, फिर उसके बाद पहला। अगर समय पूछा जाए पहले का कम, दूसरे का फिर फिर ऐसे इस तरीके से। आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका ये है, पश्चिमी और पूर्वी घाट के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? बताओ भाई, कौन सा कथन सही है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है।
लेवल का क्वेश्चन है, लेवल। तो आपको काफी चीजें मैंने बताई है, तो आप अगर यहां से उत्तर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा वैसे, है ना। पश्चिमी और पूर्वी घाट के संदर्भ में निम्न में से कौन से कथन सही है? पूर्वी घाट में सबसे ऊंची चोटी अनाईमुड़ी है। पूर्वी घाट की तुलना में पश्चिमी घाट एलिवेशन, एलिवेशन का मतलब होता है ऊंचाई, ऊंचाई में नीचे है और अविरत है। अधिकतर प्रायद्वीपीय नदियों की उत्पत्ति पश्चिमी घाट से होती है। नीलगिरी पहाड़ियों पर पूर्वी और पश्चिमी घाट मिलते हैं। क्या राइट होगा इसका बताओ? जयपाल जी रुक जाओ भाई, सर एक टेबल बनाओ सीएम और गवर्नर की, ठीक है बना दूंगा, है ना, बना दूंगा। बताओ बताओ। पिछले पर्सन में कंफ्यूज है सर, रिपीट। कैसे कंफ्यूज हो भाई, क्यों कंफ्यूज हो, कहां कंफ्यूज हो? ओ मारो पर्सन। <laughs> ठीक है, पहले इसका उत्तर दो, पहले इसका उत्तर दो, मजा आ जाएगा। देखो बहुत बढ़िया उत्तर दिया, बहुत सारे लोगों ने बढ़िया उत्तर दिया। अरे तो ध्यान से देखो, कंफ्यूज नहीं होना। देखो भाई पूर्वी घाट में सबसे ऊंची चोटी अनाईमुड़ी क्यों है? पश्चिमी घाट की अनाईमुड़ी पूर्वी घाट की नहीं है। ऑप्शन एलिमिनेट, ए गया और सी गया, उत्तर काटो, ए और सी तो नहीं हो सकता। अब ध्यान से देखो, अब यहां ध्यान से देखो आपकी भाई पूर्वी घाट की तुलना में पश्चिमी घाट एलिवेशन में नीचे है और अविरत है, ऐसे कैसे हो सकता? आप ध्यान से देखो, अगर आप यहां से देखोगे इसको तो आपको कटा फटा ये नजर आएगा। तो अविरत कौन सा अविरत? ये बोल रहा पूर्वी घाट की तुलना में पश्चिमी घाट एलिवेशन में नीचे है, कैसे भाई? एलिवेशन तो सबसे ज्यादा ऊंचा इन्हीं का ही है, इन्हीं का ही ऊंचा है और अविरत थोड़ी ही है। ठीक है, एलिवेशन में नीचे मतलब इससे ही उत्तर आपका निकल गया। दूसरी यहां से ये उबड़ खाबड़, लेकिन ये तो संकरा है, ठीक है, ये उबड़ खाबड़ थोड़ी है, तो ये यहां पर रॉन्ग है। ठीक है, जब ये रॉन्ग है तो दो ऑप्शन एलिमिनेट। तो अब आप है ना सीधा सा उत्तर, अगर आपको पता होता दो गलत है तो दो यहां से एलिमिनेट, दो यहां से एलिमिनेट, दो यहां से एलिमिनेट। पेपर वाला यही चाहता है कि आप एक ऑप्शन को पकड़ो और एलिमिनेट करो। ऐसे यूपीएससी प्री होता है, ठीक है, यूपीएससी प्री पढ़ने से नहीं होता, समझ रहे हो। और आरएस प्री भी इतना पढ़ने से नहीं होता जितना ऐसे एलिमिनेशन वाली टेक्निक खेलोगे, है ना। ये बीच बीच में आपको मैं बताता रहूंगा, टेक्निक बड़ी काम की है, ठीक है। तो जब भी मान लो आपको कोई भी क्वेश्चन आता नहीं है, आपने एक टारगेट कर लिया, ध्यान से देखो कि दो दो कहाँ रिपीट हो रहा है, एक जगह ऐसा कोई ऑप्शन होगा जो स्पेशल रिपीट हो रहा है और बाकी नहीं हो रहे, तो आंसर सिर्फ तीन और चार ही होगा। और देख ही रहा है कि पूर्वी और पश्चिमी घाट नीलगिरी पे तो मिलते हैं, अधिकतर प्रायद्वीपीय नदी की उत्पत्ति पश्चिमी घाट से ही, और क्या सही तो है, ठीक है, सही तो है, गोदावरी हो, कृष्णा हो, कावेरी हो, कहीं से पश्चिमी घाट से ही तो है। अगला क्वेश्चन, हाँ अब इस क्वेश्चन के अंदर भाई डाउट क्यों आपको?
ये क्वेश्चन सही है, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है भाई। हाँ, संपूर्णानंद सही है, पहले के अंदर संपूर्णानंद ही थे, ठीक है। दूसरे के अंदर रघुकुल तिलक थे, ठीक है। तीसरे के अंदर रघुकुल तिलक थे, चौथे के अंदर त्यागी थोड़ी थे, तो त्यागी शायद यहां पर थे, इस जगह थे, ठीक है। यानी मेरे हिसाब से मैं आपको बताऊं तो एक जो पहला था उसके अंदर तो दो राज्यपाल थे, ठीक है, जिसमें एक संपूर्णानंद है, एक और है। दूसरा हुआ उसमें भी दो राज्यपाल, ठीक है, दो राज्यपाल। तीसरा ऐसा है जिस समय एक ही मात्र ओनली ओनली रघुकुल तिलक है, ये इंपॉर्टेंट है। तीसरे राष्ट्रपति शासन 1980 के समय, तो यहां पर सिर्फ रघुकुल तिलक ही है, ठीक। फिर उसके बाद यहां पर यहां पर चन्ना रेड्डी और बलीराम भगत है, एम चन्ना रेड्डी और बलीराम भगत, बलीराम भगत, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा ये रहा, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है और कर ले जाओगे आप, ठीक है, आराम से बताओ। राउरकेला, राउरकेला, भिलाई, दुर्गापुर, पश्चिम बंगाल और वाईजैग। अब यहां पर बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। पेपर में क्वेश्चन बनता है राउरकेला, राउर करेला बोलते हैं, राउरकेला, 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 बताओ। प्रेम दिक्कत नहीं है, जिसकी है उसको समझाओ सर। <laughs> अरे प्रेम बेटा तू सुधर जा, मैं अभी तेरो प्रेम करवा देसू, ठीक है, ठोला पड़ेला माथे में। निशु सर आपने बोला डीपी लगा दो, मैं लगा ली वापिस, क्या बात है, बढ़िया। इन सर जी हमें अपनी धर्मपत्नी के हाथों मार खानी है, सूरज सिंह बोल रहे धर्मपत्नी के हाथों आएगी पत्नी है। लाइक नहीं किया है सेशन को लाइक कर दो फटाफट, सेशन को जिन्होंने लाइक नहीं किया है लाइक कर दो फटाफट, ठीक है, कर दो लाइक। पेपर के अंदर बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं स्वतंत्रता के बाद, है ना, स्वतंत्रता के बाद पहला कारखाना, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं पेपर के अंदर। कैसे बनते हैं? ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, स्वतंत्रता के बाद पहला कारखाना, ठीक है, कब खोला गया, किसके समय, तो आप सबको पता है जमशेदपुर वाला टिस्को, टाटा वाला टिस्को, तो टिस्को जो है ये स्वतंत्रता के बाद खोला जाने वाला टिस्को, ठीक है, या पहले वाला है टिस्को। एक बार बताओ कमेंट बॉक्स में बताओ, एक क्वेश्चन आ रखा है पेपर के अंदर, आता बार बार आता है कि स्वतंत्रता के समय जो है इस तरीके से कोई था, है ना, तो ये ध्यान रखना, लौह इस्पात उद्योग है, लौह इस्पात उद्योग है। जब भी आपको नेट पे सर्च करना है या कहीं देखना है, या भारत में अगर आपको बात करूं तो एनसीईआरटी के अंदर मिल जाएगा आपको, नाइन्थ के अंदर भी मिल जाएगा, इलेवंथ के अंदर तो मिल ही जाएगा, इलेवंथ की एनसीईआरटी के अंदर दे रखा है भारत में उद्योग, ठीक है। तो भारत में लौह इस्पात उद्योग, भारत में लौह इस्पात उद्योग, ठीक है। तो वहां पर आपको ये चीजें दिख जाएगी, यहाँ पर ये चीजें दिख जाएगी। तो पहली अगर बात करूँ कारखाना जो भारत के अंदर है वो कुल्टी बर्नपुर के अंदर पश्चिम बंगाल में खोला गया था, ठीक है। अठारह सौ चौहत्तर की बात है। कब की बात है? अठारह सौ चौहत्तर की बात है। कुछ चीजें लिख लो, है ना। अठारह सौ चौहत्तर के अंदर कुल्टी बर्नपुर के अंदर लौह इस्पात कारखाना, कुल्टी, कुल्टी कहां पर है? पश्चिम बंगाल के अंदर है, बर्नपुर। यहां पर जो है पहला कारखाना खोला गया बंगाल के अंदर। कहां पर? पश्चिमी बंगाल के अंदर खोला गया, ठीक है, पश्चिमी बंगाल के अंदर खोला गया। और इसको जो है बंगाल आयरन वर्क्स के नाम से स्थापित किया, ठीक है, क्लियर? बताओ। हम्म और फिर स्वतंत्रता से पहले बात करूं तो टिस्को जो है, टिस्को को 1907 के अंदर बिहार के साक्षी नामक स्थान पर स्थापित किया। तो टिस्को जो है ये पहला था, ठीक है, पहला था। स्वतंत्रता से पहले ऐसे क्वेश्चन बनता है तो वहां पर ये नहीं था। टिस्को की जो स्थापना ये हुई 1907 के अंदर जमशेदजी टाटा के द्वारा। 1907 के अंदर टिस्को बड़े पैमाने पर देश का पहला कारखाना 1907 ईस्वी में जमशेदजी टाटा द्वारा बिहार के साक्षी नामक स्थान पर स्थापित किया गया, ठीक है। फिर उसके बाद जो है धीरे धीरे इन्होंने यहाँ पर जो है इसको हो गई है ना। और यहाँ पर भिलाई की बात करें तो भिलाई जो है ये रसिया की सहायता से 1955 में, 1955 के अंदर भिलाई की स्थापना करी, भिलाई, ठीक है। अगर बात करें दुर्गापुर, तो दुर्गापुर ध्यान रखना ये वेस्ट पश्चिम बंगाल के अंदर राज किसने किया था? ब्रिटेन वालों ने। तो पश्चिम बंगाल के अंदर ब्रिटेन ने स्थापना की 1956 के अंदर, 1956 के अंदर, ठीक है, 1956 के अंदर। और बोकारो ध्यान रखना ये अपने झारखंड में है, 1968 की बात है। बोकारो बहुत बाद का है, बोकारो 1968 है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। और ये क्या है? ये लौह इस्पात उद्योग है। क्या है? लौह इस्पात उद्योग है। और राउरकेला जो है जर्मनी है। क्या है? जर्मनी, राउरकेला, राउरकेला, ठीक है, क्लियर। अब देखो वाइजैग जो है ये कर्नाटक में नहीं है, आंध्र प्रदेश के अंदर है, आंध्र प्रदेश के अंदर है, ठीक है, आंध्र प्रदेश के अंदर है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा भाई, तेल शोधनशाला सुमेलित नहीं है। ताती पाका आंध्र प्रदेश, डिगबोई आईओसीएल, कोयली आ, कोई नहीं, कोई नहीं है ना, कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, गुजरात एसपीसीएल और बीना मध्य प्रदेश, बीना मध्य प्रदेश। बताओ क्या गड़बड़ है? अच्छा गुरुजी दुर्गापुर वाला रीट 2018 में आया था। अच्छा हाँ।
हाँ, इसको जो है आयरन वाला 1919 है, और विस्को जो है, विस्को, विस्को क्या बताया, राउरकेला उड़ीसा में जर्मनी की सहायता से, ठीक है, बिल्कुल सही है। नालको बालको आने वाले हैं क्वेश्चन बालको, ठीक है, ये भी क्वेश्चन आने वाले हैं आज, ठीक है। और इसके अलावा देखो तीसरी पंचवर्षीय योजना में बाकी सब दूसरी पंचवर्षीय योजना में भिलाई बोकारो रूस, राउरकेला जर्मनी, दुर्गापुर संयंत्र ब्रिटेन, बोकारो तीसरी परियोजना में, ठीक है। हाँ विस्को, विस्को 1923 सही बोली, हाँ सचिन, ठीक है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। एक बार सचिन का कमेंट देखो। हम्म, अब तो कोई हरीश जोगेश बोल रहे हैं अब तो एक हॉटस्पॉट ऑन कर दो, है क्या जरूरी है, जरूरी है क्या, ठीक है। और इसका राइट आंसर देखो भाई, इसका राइट आंसर जो है 3 नंबर है। तो तेल शोधनशाला सुमेलित नहीं है, यहां पर कोई नहीं, ये गुजरात, ये गलत है, ठीक है, बाकी सब सही। डिगबोई आसाम ठीक है, तातीपाका आंध्र प्रदेश ठीक है, बीना एमपी सही है। अब आपको क्या करना है, आपको ये एक ध्यान रखना है, यहां से आपको मैं बताऊं ना तो राजस्थान की रिफाइनरी जैसे अपने बाड़मेर, बाड़मेर के अंदर राजस्थान रिफाइनरी है, ऐसे ही जो है इंडिया के अंदर कितनी रिफाइनरी है उनसे रिलेटेड ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो कुछ ही नहीं करना पड़ता, थोड़ा सा आप सर्च कर लिया करो, है ना, कि इंडिया रिफाइनरी लिस्ट ऐसे करके, ठीक है। तो ऐसे करके आप नोट्स तैयार करोगे तो बहुत फायदा मिलेगा, पेपर में क्वेश्चन आते हैं ऐसे, इंडिया रिफाइनरी, ठीक है। तो यहां से आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे, list of refinery in India, है ना। तो यहां पर जो अभी क्वेश्चन था ना कोयना वाला, जैसे यहां बात करूं पारादीप तो पता ही है सबको उड़ीसा के अंदर है। कुछ कुछ ऐसी जो चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है, जो थोड़ी हटके आती है, जैसे हल्दिया पश्चिम बंगाल के अंदर सबको पता है, बीना जो है ध्यान रखनी मध्य प्रदेश के अंदर है, लेकिन ये है ना, ये भारत ओमान रिफाइनरी लिमिटेड है, है ना। और यहां पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या पूछा, यहां पर जो बीना पूछा ये आ, अच्छा बीना एमपी बीपीसीएल, ये तो सही है, ये तो सही, गुजरात वाला गड़बड़ है, गुजरात वाला, ठीक है। इसके अलावा देखो एक बारूनी है, बारूनी बिहार के अंदर है, बारूनी, बारूनी बिहार के अंदर। एक नुमालीगढ़ है, नुमालीगढ़ आसाम के अंदर है, नुमालीगढ़, नुमालीगढ़, ठीक है। और इसके अलावा बात करें डिगबोई आसाम के अंदर है, टाटीपाका एरिया आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश। तो गुजरात के अंदर जो है ये बीना, बीना मध्य प्रदेश, तो यहां पर क्या गड़बड़ है, कोई नहीं, कोई नहीं, ठीक है, कोई नहीं कहां पर है, गुरु गोविंद पानी कोची, कोई नहीं, कोई नहीं मिल नहीं रही है भाई, कोई नहीं, कोई और ही होगी इसलिए है ना, इसलिए इसमें नहीं है, ठीक है। तो कोई नहीं वाला आंसर गलत है, कोई नहीं, कोई नहीं, कोई गैस की होगी, ठीक है। तो ये थोड़ा ध्यान रखना इस तरीके से, समझ गए आप, बताओ। तो तातीपाका हो गया, डिगबोई हो गया, ठीक है। यहां से आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है ये रहा, बहुत इजी क्वेश्चन है, असुमेलित पूछा है जो अभी हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है, ठीक है। Durgapura Britain, Rourkela Germany, Bhilai Russia, Bokaro Germany, Bokaro Germany. बताओ क्या आंसर होगा, क्या आंसर होगा? सर आप पीडीएफ से सर नोट्स दे दो ना उद्योग और खनिज के, ठीक है, उद्योग और खनिज के नोट्स भी मिल जाएंगे, है ना, उद्योग और खनिज के नोट्स भी मिल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कोई नहीं तो मिली कैसे, कोई नहीं तो मिली कैसे, कोई नहीं मैं बताता हूँ आपको कहाँ पर है और कोई नहीं है क्या, ठीक है, कोई नहीं क्या है, कोई नहीं, नहीं कोची, कोची होना चाहिए था, कोची। मथुरा है, बीना है, बारूनी है, प्राइवेट हो सकती है, नयारा एनर्जी, ठीक है, हो सकता कोची हो, कोची, ठीक है। तो क्या होगा भाई आंसर इसका? देखो भिलाई रसिया है, सिंपल सी बात है, इसको याद करने का तरीका यह है कि आर आर नहीं होगा, है ना, आर आर नहीं होगा, राउरकेला रसिया नहीं होगा, तो फिर क्या होगा, जर्मनी होगा, आर जे होगा, जर्मनी होगा, ठीक है, राजस्थान होगा, ठीक है, आर जे होगा। तो सिंपल सी बात, फिर भिलाई क्या होगा, भिलाई आर होगा। और ब्रिटेन का सबको पता है कि ब्रिटेन वाले कहाँ आए थे, बंगाल के अंदर राज करने, ठीक है, वहीं पर तो बंगाल विभाजन हुआ था, दुर्गापुर सही है, फिर ब्रिटेन सही है, ठीक है। अब बोकारो, बोकारो जर्मनी नहीं है, ये रसिया की सहायता से, ठीक है, रसिया की सहायता से, बिल्कुल रसिया की सहायता से। ऐसे पढ़ोगे तो कुछ भी आपका गड़बड़ नहीं होगा, ठीक है, समझ रहे हो आप मेरी बात को, समझ रहे हो? अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, गलत युग्म पूछा है। बेंगलुरु वायुयान, कोरबा एल्यूमिनियम, जमशेदपुर गैस और मलाजखंड तांबा। मलाजखंड तांबा, क्या ये पेपर में आते हैं ऐसे क्वेश्चन? ऐसे ही बनते हैं क्वेश्चन पेपर में, इसी टाइप से बनते हैं, ना कोई ज्यादा हाई लेवल के ना फास्ट रूल के, ऐसे ही बनते हैं कि कौन सा क्षेत्र है, ये क्षेत्र है, ये फील्ड है और ये नाम है उनके, तो किस फील्ड में किससे रिलेटेड है। ऐसे कोरबा किस लिए फेमस है, कोरबा हो गया, नालको हो गया, मालको हो गया, ठीक है, हिंडालको हो गया, इंडालको हो गया, तो ये किससे रिलेटेड है? इसी प्रकार बताओ भाई, ठीक है, सिंपल सी बात है, जमशेदपुर में गैस थोड़ी है, लोहा है, ठीक है, लोहा है, लोहा बिल्कुल सही है, बाकी सब ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं। आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला, अगला हो सकता है आपको थोड़ा परेशान कर दे, ठीक है, अगला आपको जो है थोड़ा परेशान कर दे। बताओ बताओ बताओ, सिंपल सी बात है। देखो बाल को, हिंडाल को रेणुकूट बिल्कुल ठीक है, नाल को ठीक है, बाल को कोरबा है, बरनपुर नहीं है। बरनपुर अभी डिस्कस किया था। अब देखो ये देखो कितनी गलतियां करी। मैंने बताया था लोह इस्पात का पहला कारखाना बरनपुर है, और हम बात कर रहे हैं एल्यूमिनियम उद्योग की, ठीक है, एल्यूमिनियम उद्योग की बात कर रहे हैं, तो यहां पर क्या होगा, बरनपुर थोड़ी होगा, बालको कोरबा। क्या होगी, बालको कोरबा। अब एक बार टेलीग्राम पे देखते हैं, एक चीज मैंने शेयर की है, ठीक है, तो आपको मजा आएगा, ठीक है। इसको ध्यान से देखो, इसको आप ध्यान से देखो, नालको ये है, नालको, ठीक है, नालको, नालको लिखते जाना साथ साथ में ना, नालको। नालको क्या है, नालको है नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड। ये नालको जो है उड़ीसा के कोरापुट जिले में, नालको और कोरापुट, ऐसे देखो, ऐसे निकाल लो उत्तर, नालको और कोरापुट, कोरापुट। और ये कोरापुट कहां पर है, उड़ीसा के अंदर है।
उड़ीसा के अंदर है, ठीक है, उड़ीसा के अंदर है। और ये कोरापुट स्थित बॉक्साइट के खान से अयस्क प्राप्त करती है। संयंत्र के दामन जोड़ी में एल्यूमिनियम एल्यूमिनियम, तो दामन जोड़ी, तो दामन जोड़ी भी ध्यान रखना, दामन जोड़ी आ जाए तो ये भी उड़ीसा के अंदर है और एल्यूमिनियम से रिलेटेड है, उड़ीसा से, उड़ीसा दामन जोड़ी, दामन जोड़ी जो आपने नाम सुन नहीं रखा होता ना, टफ नाम होता वही पेपर में आता है सबसे ज्यादा, ठीक है, सबसे ज्यादा पेपर में वही आता है। दूसरा है हिंडाल्को। हिंडाल्को की जो फुल फॉर्म वो है Hindustan aluminium corporation limited, Hindalco. तो नाम से डरना नहीं, कोई राक्षस का नाम है, ठीक है, राक्षस का नाम नहीं, हिंदुस्तान एल्यूमिनियम कॉरपोरेशन लिमिटेड। देखो ये हिंदुस्तान पूरा हिंद, ये एल्यूमिनियम एल और कॉरपोरेशन, सिंपल सी बात है। ये कहां पर है? ये उत्तर प्रदेश के अंदर है, रेणुकूट। तो रेणुकूट कहां जगह है? उत्तर प्रदेश के अंदर है, यूपी में है रेणुकूट, ठीक है। और ये संयंत्र झारखंड के लोहरदगा और मध्य प्रदेश के अमरकंटक के खानों से बॉक्साइट एवं रियन परियोजना से बिजली प्राप्त करता है। तो आप ये ध्यान रखना, पेपर में कई बार क्वेश्चन आता है लोहरदगा, हमें लगता है कि लोहे से रिलेटेड, ये आरएस के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है। ये आप देख रहे हो इस क्वेश्चन से कितने क्वेश्चन बन रहे हैं। ये क्वेश्चन आरएस के अंदर आया हुआ है दो हजार बीस वाले, बाईस वाले के अंदर, है ना, दो हजार ये इक्कीस बाईस वाले के अंदर एक क्वेश्चन आया हुआ लोहरदगा। कई लोगों को लगे लोहा है, नहीं लोहा नहीं है, बॉक्साइट है, बॉक्साइट है, बॉक्साइट, ठीक है। तो लोहरदगा बॉक्साइट से रिलेटेड है, किससे है? बॉक्साइट से, हिंडाल्को। फिर उसके बाद वेदांता समूह। वेदांता समूह जो है एल्यूमिनियम निर्माण के लिए खदानों, प्रगालकों और विद्युत संयंत्रों से संबंधित एकीकृत प्रणाली का उदाहरण है। छत्तीसगढ़ के कोरबा और उड़ीसा के झारसुगुड़ा में ऐसे संयंत्र स्थापित है, ठीक है। एक है बालको। अब इस बालको को हम बोलते हैं Bharat aluminium, Bharat aluminium company limited, company limited. अभी एक क्वेश्चन कराऊंगा मैं आपको, है ना, मजा आएगा, ठीक है। भारत एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड, ठीक है। ये छत्तीसगढ़ के बिलासपुर के अंदर बालको बोलते हैं, क्या बोलते हैं? बालको बोलते हैं, इसलिए Balco. Bharat, B A Bharat, B for Bharat, A A L for aluminium और कॉरपोरेशन लिमिटेड, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना, छत्तीसगढ़ के बिलासपुर के अंदर बालको, बालको, ठीक है। तो बालको कोरबा के अंदर है, कहां पर है? कोरबा यानी छत्तीसगढ़ के अंदर कोरबा। तो बालको, ये देखो, अगर नालको कोरापुट, बालको कोरबा, कोरबा, ठीक है, कोरबा। हरीश चौधरी, अरे देवता अब आ जाओ, क्या ज्यादा टाइम हो गया क्या? अरे रुक जाओ, पढ़ाने दो, ठीक है। ये देखो हमारे हरीश साहब जो है एडिटर साहब है, बोलते हैं कि अब आ जाओ रूम पे, ठीक है। हम्म, पढ़ाने दो सर, ये बाल को हाल को नाल को मारी खाल को काटे समझ को नहीं आवा मैंने, ठीक है, प्रेम है। और देख, बाल को सोवियत संघ, कोरबा कोयना, नाल को फ्रांस दामन जोड़ी, हिंडाल को, हिंडाल को कनाडा, हिंडाल को यूएसए, माल को इटली, ठीक है, वेदांत जर्मनी। हाँ ये भाई ये, ये सचिन का जो कमेंट है एक बार नोट कर लो, ये छोरा पढ़ के आता है, मैं आप, मैं जो होमवर्क देता हूँ ना ये पढ़ के आता है, ठीक है।
रील बता रहा हूं आपको लगता पढ़ता नहीं है, ये पढ़ के आता है फिर उसके बाद आंसर देता है। तो आप में भी यही होनी चाहिए प्रक्रिया कि आंसर आप दें, ठीक है, आंसर आप इन क्वेश्चनों के बहुत अच्छे से दें, ठीक है, इन क्वेश्चनों के आंसर बहुत अच्छे से दें, समझ गए। अब यही क्वेश्चन आपको मैं दिखाता हूं, थोड़ा सा कला का कला का प्रदर्शन करते हैं, ठीक है, कला का प्रदर्शन करते हैं। हम आते हैं यहाँ पर, जब भी देखो आपको कोई भी पेपर ढूंढना है कि पेपर सर मिलता नहीं है, कुछ नहीं करना पड़ता, आरपीएससी प्रीवियस ईयर पेपर पे जाओ, ऐसे लिखो आरपीएससी प्रीवियस ईयर पेपर, ठीक है, ऐसे करके आगे यहां पर दे रखा है previous year question paper section RPSC, यहां पर जाओ। अब आपको ढूंढना है कि मुझे एसआई का पेपर ढूंढना है, एसआई यहां पर है, असिस्टेंट प्रोफेसर मेंस का हो गया, ठीक है, ये असिस्टेंट प्रोफेसर और ये सब इंस्पेक्टर का ये रहा, ये सब इंस्पेक्टर, ठीक है। तो आपको निकालते तेरह वाली तारीख, तेरह वाली तारीख है ना, तेरह वाली तारीख के अंदर क्वेश्चन था ये, तो तेरह वाली तारीख के अंदर ये रहा जी के जी एस, शायद पहला आया दूसरा ही था, ठीक है। लगना चाहिए ना आपको कुछ है ना कि ऐसे थोड़ी इनमें ही था शायद, है ना, इसी के अंदर ही था। प्लेसियन, लीलवाना, सीसा जस्ता, आजा भाई आजा, मणिपुर, ये देख रहे हो आपातकाल वाला, आज जो आपको क्वेश्चन कराया ये देख लो। निम्नलिखित में से किस राज्य में अनुच्छेद तीन सौ छप्पन सबसे अधिक बार जुलाई दो हज़ार इक्कीस तक लागू हुआ? आंसर क्या है? मणिपुर, ठीक है, मणिपुर। तो पेपर में क्वेश्चन तो बनेंगे सीधे सीधे। कहाँ गया, इसमें नहीं है क्या? अच्छा अच्छा, ये तो उसमें फोर्थ में, हमारी वाले में था। हम्म, यहां पर था, ये रहा। अब बताओ, बहुत इजी है, ऑप्शन से करोगे ना इसको, बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत इजी है, बहुत ज्यादा इजी क्वेश्चन है ये। बताओ, इंग्लिश में पढ़ना है इंग्लिश में पढ़ लो। ये रहा बालको, ये रहा हिंडाल्को, ये इंडियन एल्यूमिनियम कंपनी और ये नालको, ये नालको। अब बता दो, कुछ नहीं करना, ऑप्शन एलिमिनेट और आंसर आ जाएगा, ठीक है, आंसर आ जाएगा। मैंने आपको दो ही चीजें बताई है, उससे ही आपका आंसर निकल जाएगा। हाँ देवी सौगी तो परले आ जाएगी। अच्छा।
शंकर बेटी के बाप तुम भी पढ़सी तो होशियार हो जाई। हाँ मानवी कहाँ पहुंचे हो? क्यों भाई काव्या के हो गयो है? ओ काव्या, मानसी कहाँ पहुंची है? इधर कोई तीर्थ यात्रा थोड़ी मानसी इधर आ रही है, हैं? सिंपल आंसर है, कुछ नहीं करना है, ठीक है। अगला हो सकता है कि कौन सी कंपनी की सहायता है, जैसे हिंडाल्को यूएसए है, ऐसे करके, ठीक है। देखो ध्यान से, बाल को कोरबा, ए का टू, हाई मेरा मोटो, ए का टू, ऑप्शन एलिमिनेट, ठीक है, ऑप्शन एलिमिनेट, ठीक है, पॉइंट टू बी नोटेड, यहां से ऑप्शन एलिमिनेट हो गए। अब देखो ध्यान से, अब हमें ये तो पता लग गया। दूसरा देखो को, एक को और आ गया, नाल को, यानी कोरापुट, डी का थ्री, तो डी का थ्री, ठीक है, तो यहां तो बैठा ही नहीं। अब देखो, अब है हिंडाल्को, ठीक है, और एक नाम है इंडालको, इंडियन एल्यूमिनियम मतलब इंडालको, ठीक है, इंडालको। आप में से कई लोगों के आंसर आ रहे हैं, क्या आंसर आ रहे हैं भाई? हरिद्वार पहुंच गई है, सोमवार तक आ जाएगी, ठीक है, यात्रा करा दो हमें सर आप। हाँ बात तो बढ़िया, बात तो सही बोलिया थे, ठीक है, सौखी बात बोलिया हो एकदम है। पहला उत्तर दो, पहला उत्तर दो, फिर उसके बाद यात्रा कराएंगे, ठीक है। आंसर अभी तक किसी का नहीं आया, कहाँ गए भाई आंसर? आंसर ना आए यार, मैं आंसर का वेट कर रहा हूँ, ये याद होगा, कल परसों भूल जाओगे, समस्या बड़ी खतरनाक है, ठीक है, समस्या बड़ी खतरनाक है। हिंडाल्को, हिंडाल्को रेणुकूट, ठीक है, बी का फोर, तो बी का फोर ये रहा, तो ऑप्शन बी राइट है। क्या है? टू फोर वन थ्री, चौबीस तेरह, टू फोर, बिल्कुल सही, करिश्मा खेल गई, ठीक है, करिश्मा खेल गई बेटे, वाह बेटे मौज कर दी, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन बनते हैं भाई, एसआई के पेपर में ऐसे क्वेश्चन आते हैं, तो आरपीएससी ब्रांड है, ठीक है, आरपीएससी क्या है? ब्रांड है, ब्रांड, समझ रहे हो, ऐसे क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। प्रकाश के चिकने पृष्ठ से टकराकर वापस लौटने की क्रिया को क्या कहते हैं? ठीक है, क्या कहते हैं बताओ भाई? परावर्तन, अपवर्तन, विवर्तन और प्रकीर्णन। प्रकीर्णन, ये प्रकीर्ण प्रकरण नहीं है, ये प्रकीर्णन है, प्रकीर्णन है। बताओ भाई, प्रकाश के चिकने पर से टकराकर वापस लौटने की क्रिया, सिंपल सी घटना है, ठीक है, सिंपल सी घटना है। तो इसमें यह है कि मान लो ये है इस तरीके से, ठीक है, ये और ऐसे लौट गई, कुल मिला के क्या वो परावर्तन हुआ ना, वहां विवर्तन हुआ है ना वहां अपवर्तन हुआ। अपवर्तन में तो क्या होता है कि एक माध्यम से फिर उसके बाद ऐसे किरण जाती है, ठीक है, या पूर्ण आंतरिक परावर्तन।
तो यहां जो राइट आंसर क्या होगा भाई, इसका आंसर परावर्तन। अगला निकट दृष्टि दोष, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन, निकट दृष्टि दोष, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि दूर दूरदृष्टि दोष और निकट दृष्टि दोष सबसे ज्यादा वर्ड कहां पर है, तीन वर्ड यहां पर, इसलिए अवतल होगा। तो निकट के लिए अवतल और दूर के लिए उत्तल, बात खत्म, इतना सही, ठीक है, इतना सही। बताओ उत्तर क्या होगा। निकट दृष्टि दोष से पीड़ित है, तीन नाम है, तो तीन नाम है तो बड़ा वाला नाम होगा, क्योंकि यहां दो नाम है तो तीन अक्षर नहीं, छोटा, जितना बड़ा नाम उतना बड़ा वर्ड, ठीक है, सिंपल सी बात है, और कुछ नहीं करना है। बताओ, या फिर आप बोल सकते हो मेट्रोपिया और हाइपरमेट्रोपिया, ठीक है, हाइपरमेट्रोपिया। निकट दृष्टि दोष का मतलब क्या है, निकट का दिखाई देता है लेकिन दूर का दिखाई नहीं देता, उल्टा सिस्टम है। दूरदृष्टि दोष है मतलब किसको है, किसी को दूरदृष्टि दोष है तो उसको दूर का दिखाई देगा, निकट का दिखाई नहीं देगा, उल्टा सिस्टम है, ठीक है। हमें लगता है दूरदृष्टि दोष का मतलब दूर का दिखाई नहीं देता, दूर का दिखाई देता है, दूर का दिखाई देता है, ठीक है। अगला, हमें वास्तविक सूर्योदय से कुछ मिनट पहले दिखाई देने का क्या कारण है? प्रकाश का प्रकीर्णन, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन, प्रकाश का विवर्तन और प्रकाश का अपवर्तन। अब साइंस के अंदर होमवर्क अब चेंज होगा आपका, साइंस के अंदर होमवर्क चेंज होगा क्योंकि काफी टाइम हो गया हमें ये डिस्कस करते हुए, ध्वनि, प्रकाश, ये सब है ना। अब आपसे जो क्वेश्चन आएंगे वो क्वेश्चन पूछे जाएंगे अब आपको आ, कल कार्बोहाइड्रेट से। कार्बोहाइड्रेट जितना पढ़ना हो उतना पढ़ के आ जाना, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। नहीं कुल मिला के न्यूट्रिशन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक एक दिन कार्बोहाइड्रेट, दूसरे दिन प्रोटीन, ऐसे करके डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट कुकरा आगा सर जी, बात है नहीं, क्या होगा? सिंपल सी बात है, अपवर्तन, ठीक है, अपवर्तन। कोई चीज है ना इस तरीके से, तो अपवर्तन राइट आंसर, अपवर्तन, ठीक है। मुझे लगता है इनके बारे में आपको अलग से इनके बारे में थोड़ा सा बताना पड़ेगा, आज थोड़ा टाइम कम है, ठीक है। एक दांत चिकित्सक द्वारा रोगी के दांतों की जांच के लिए प्रयुक्त होने वाला दर्पण है। एक दंत चिकित्सक होता ना, वो अपने दांतों को चेक करता है, तो वो क्या करता है, दांतों को जूम करता है, जूम, छोटा थोड़ी करता है, जूम करता है, अपवर्तन प्रकाश का। हाँ रानी, मैं तो नहीं देखूं, मैंने सोचा कुछ कुण कुण पड़े, अरे थारी तो मिस कूकना थाली भूली, देखो तो देखना ना ये कौन कौन होता, कौन कौन पढ़ रहे हैं, अरे पढ़ रहे हैं टाबर सब पढ़ रहे हैं, ठीक है, बाद में भी पढ़ते हैं। हाँ तू अपने मिस वर्ल्ड की तैयारी कर, ठीक है, तू अपने मिस वर्ल्ड की तैयारी कर।
अच्छा उत्तर भी दे रही है, अरे वाह क्या बात है। एक दंत चिकित्सक। अब सिंपल सी बात है, अब आपको ध्यान से देखना है, ठीक है, ध्यान से देखना है। राइट आंसर क्या होगा इसका? बहुत सारे लोग उत्तल बता रहे हैं, क्या बता रहे हैं? उत्तल बता रहे हैं, ठीक है, क्या बता रहे हैं? उत्तल बता रहे, उत्तर बता रहे हैं, उत्तर <laughs> उत्तल नहीं उत्तर बता रहे हैं, क्या बता रहे हैं? उत्तर नहीं उत्तल बता रहे हैं। देखो सबका गलत है तुम्हारा, अवतल है, अवतल है, एक दंत चिकित्सक सही तो है, ठीक है, सही तो है। अवतल का मतलब क्या होता है? ऐसे होता है वो, ठीक है। तो ये क्या करता है? ये दूर तक लेके जाता है, और ये जो होता है ये तो केंद्रण करता है, संकेंद्रण करता है। जैसे देखो यहां से एक किरण आई, वो किरण यहां टकराएगी, ठीक है, लेकिन यहां पर ऐसा होता है वो किरण आएगी वो ऐसे जाएगी, ऐसे जाएगी तो मोटा प्रतिबिंब दिखाएगा, मोटा, तभी तो दांत दिखेंगे मोटे। अब दांत के अंदर जो उसने घुसाया यहाँ पर, और अब तो उसको दांत बड़े दिखने चाहिए ना, तो सिंपल सी बात है, ध्यान रखना। अवतल दर्पण क्या है? अवतल दर्पण। सर मैं डॉक्टर बनाने बताई ले, ये बात है, वाह छोरे वाह, ठीक है, वाह छोरे वाह। क्या जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो इसकी क्या होती है? ठीक है, <laughs> इसकी ऐसी तैसी होती है सर, हमें क्या पता। तरंग दैर्ध्य समान बनी रहती है, आवृत्ति समान बनी रहती है, आवृत्ति बढ़ जाती है, कोई नहीं, ठीक है। आ कड़ी किरण है भाई, अरे आ किरण है, रेज है, ठीक है, आ कोई छोरी नहीं है क्या एक प्रकाश की किरण एक माध्यम दूसरे माध्यम में जाती है, हैं? हाँ देख देवी क्या आएगी। गुरुजी अपनी क्लास में तो किरण तो नहीं है, हाँ तो कल से लेके आओ, ठीक है, बहुत बढ़िया काम किया हो तो। इसमें भी डाउट है कि हमारे क्लास में तो किरण तो कोई है ही नहीं। बहुत बढ़िया, हाँ थाने ध्यान घणो तरंग दैर्ध्य समान रहती है, क्यों माथो है ओम पो दर्रा ने काट रही खाना बोला देख तो है छोरा रील आजकल ज्यादा देखे तू मन लगे ही हो है। रील तो आजकल मैं भी ज्यादा बनाऊं, ठीक है, मेरी रील हजार दो हजार चार हजार पाँच हजार चली जाती है दिन में, ठीक है। आप लोग तो कमेंट लाइक कुछ करते नहीं हो, लेकिन चली जाती है भगवान की मेहरबानी से, ठीक है, भगवान की मेहरबानी से जो है आवृत्ति समान बनी रहती है। क्या रहती है? आवृत्ति समान बनी रहती है, आवृत्ति में कोई डाउट नहीं, ठीक है। तरंग दैर्ध्य समान नहीं रहता, आवृत्ति बढ़ जाती, ये भी गलत है, और कोई नहीं का तो कोई तुक है नहीं। अगला क्वेश्चन, लास्ट एक क्वेश्चन आज का ये रहा, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय लाल रंग किसके कारण होता? भाई साहब ये नहीं आया ना तो आज सोना मत, ठीक है, आज सोना मत गुरुजी, विज्ञान ना आवे मुंह पे।
करिश्मा ये साइंस, ओ हो हो, तो मुझे लगता है साइंस के क्वेश्चन ज़्यादा लाने पड़ेंगे मुझे। अभी तो रुको, तो मैं स्थिति और विस्तार के क्वेश्चन आपके लिए लेके आता हूँ, फिर पता लगेगा कितने पानी में आ जाते हो। देखो जब भी बात आए, जब भी बात आए रंगों की, है ना, रंगों की बात आए, ठीक है, तो टाबरो हमेशा आंसर प्रकीर्णन होगा। तुम्हारे क्या किया जाए, मतलब प्रकाश मैंने इतनी बार लगभग ये बेचारा पांच दिन से चल रहा, लेकिन अभी तक कोई पढ़ नहीं पाया है। पांच प्रक्रिया होती है सिंपल सी, ठीक है, और वो भी अब तक कोई पढ़ नहीं पाया है। विवर्तन, अपवर्तन, प्रकीर्णन और परावर्तन। सिंपल सी बात है, आप एक रट लो कि प्रकीर्णन का जब भी बात होगा कलर की बात होगी, कलर कुछ न कुछ चेंज होगा, ठीक है, कोई भी हो कलर से रिलेटेड बात होगी, कलर से रिलेटेड, कलर से रिलेटेड। अपवर्तन का मतलब होगा मुड़ेगी कोई ना कोई चीज, कोई ना कोई चीज अपने पथ से विचलित होगी, मुड़ेगी, सिक्का मुड़ का दिखाई देना, ठीक है, इस तरीके से, समझ गए अपवर्तन का। परावर्तन में सिंपल सी बात लौटना, ठीक है, लौटना। और विवर्तन मतलब बिखरना, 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 डिफ्रैक्शन, ठीक है, डिफ्रैक्शन। तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। प्रकीर्णन का मतलब कलर चेंज, कलर चेंज और कुछ नहीं। अपने पथ से विचलित होना मतलब अपवर्तन हुआ है। क्या हुआ? अपवर्तन हुआ है। सर वो अडगो समझा दो, है अडगो, बैटरी गई सर, अब तो बस करो, मुझे लगा बेटी गई, अब सर बस करो, मिस दरारे काट रही है, ठीक है सर, मुर्गा बनाओ इनको। हम्म प्रीता, दंत चिकित्सक कौन से लेंस का प्रयोग करते हैं, थोड़ा कंफ्यूजन है मेरे लिए, रुको सर गूगल करो तो है, हाँ सर ही गूगल करी। दंत चिकित्सक कौन सा लेंस प्रयोग में करते हैं गूगल बाबा जल्दी से बताओ, एकदम धोती पहन के, धोती पहन के आए हैं, बता ही देंगे, ठीक है भाई। तो अवतल दर्पण है, क्या है? अवतल दर्पण है, अवतल दर्पण है, ठीक है, अवतल दर्पण है या अवतल लेंस है, क्या है? अवतल लेंस है, क्या है? अवतल लेंस है, ठीक है, अवतल lens. Clear, point to be noted, बताओ जल्दी से। तो आज की क्लास कैसी लगी एक बार बता दो फटाफट।
आज टाइम हो गया है ना, तो आज हम हिंदी डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। मेरा विचार था थोड़ा सा मैं आपको वो जो है परिभाषिक शब्दावली करवाता, लेकिन कल से मिलेगी आपको हिंदी, ठीक है। आज हमने काफ़ी सारी चीज़ें जो एक्सप्लेन बहुत ज़्यादा की, ठीक है। तो आप एक बार कमेंट बॉक्स में बताना क्लास कैसी लगी एक बार, और शेयर करो यार, क्लास को शेयर करो। रीटाल टाबरोन लेना हो, ठीक है, रीटाल टाबरोन खोसन लेना हो एकदम, है ना। बड़द ने की कर लाया करे, बड़द आया नहीं करे, ठीक है, तो खोसन लाया करो। या जब जो है भेड़, मतलब जब भी अपन जाते हैं मार्केट या कहीं भी, तो भेड़ एकदम जो है झुंड में आती है तो भागती नहीं है इस तरीके से, ठीक है, ऐसे पकड़ के लाओ। तो गुड नाइट सबको, मिलते हैं अपन सेशन के अंदर। और आप में से जो है आपको ये बताना चाहूँगा मैं, सर बैक करके ले क्लास, फिर कल बताऊँ कैसी रही। और इधर कुकड़ा तो मिस वर्ल्ड पहला बैंड, पहला मिस वर्ल्ड बैंड, ठीक है, बीइंग बाद में। और दूसरी अगर बात की जाए यहाँ से, तो अपने फतेह बैच चल रहा है, क्या चल रहा है, फतेह बैच, तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं मेरा कोड लगा के, क्योंकि ये बैच आपके लिए सीईटी के लिए है, एसआई के लिए है, कोई भी एग्जाम, reet mains है, ठीक है। इसके अलावा बात करें हाई कोर्ट एलडीसी है, ओनली ओनली ग्यारह सौ पिचहत्तर कोड अगर मेरा यूज करते हैं वाई तीन सौ अंठानवे आर, तो आपको, और यहाँ पर क्लासें स्टार्ट हो गई है राजस्थान जियोग्राफी, इसके अंदर ये सब्जेक्ट मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, राजस्थान जियोग्राफी। और बाकी मतलब इस, इसमें बात करूँ तो बारह घंटे क्लासें चलती है। तो आपको लग रहा है सर मेरी इंग्लिश वीक है, आके पढ़ लो, अभी तीन चार दिन हुए बैच को स्टार्ट हुए, इंग्लिश पढ़ लो। सर मुझे मैथ मेरी वीक है, सुबह आके पढ़ लो। सर मेरी इंडिया हिस्ट्री कमजोर है, इंडिया हिस्ट्री पढ़ लो। ऐसे करके मतलब हर क्लास, हर एक सब्जेक्ट की क्लास चलती है। तो आपको लगता है कि मुझे चार पांच क्लास लेनी चाहिए, अभी मुझे नीड है, तो वो आप ले सकते हैं यहाँ से। एक बड़ा फायदा आपके लिए ये है, ठीक है। तो मिलते हैं तब तक के लिए, जय हिंद और जय भारत।